हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? तो अपन आज पहुंच गए हैं अपने चैप्टर नंबर टू पे ऑडिट के, जो है audit planning strategy and execution. तो सर अपन वापस मैं एक बार वापस बता दूं कि अपन अपन जो अपना ये फास्ट ट्रैक बैच चल रहा है उसके अंदर क्या क्या करने वाले हैं। मैंने पहले ही बोला था सारे के सारे कॉन्सेप्ट सर्च करूंगा, सारे के सारे कॉन्सेप्ट बताऊंगा, इंक्लूडिंग क्वेश्चन भी बताऊंगा, क्वेश्चन भी जितने पॉसिबल होंगे सारे करेंगे, क्योंकि अपने नोट्स जिससे मैंने बुक रिलीज करी थी उसके अंदर जो कॉन्सेप्ट है कॉन्सेप्ट के साथ ही सारे के सारे क्वेश्चन कवर कर रखे हैं मैंने। जितने भी आईसी के क्वेश्चन है हर कॉन्सेप्ट हर कॉन्सेप्ट के नीचे उसके क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है। तो मैं सारे के सारे कराने वाला हूं तुमको question as well as concept, ठीक है। तो सर अपन समझेंगे या रटेंगे? देखो मैंने पहले भी कहा था दोस्तों कि ओनली समझने से कुछ नहीं होगा, ओनली रटने से कुछ नहीं होगा, समझना भी पड़ेगा रटना भी पड़ेगा। तो अपन पहले समझेंगे उसके बाद रटेंगे, पहले समझेंगे फिर उसके बाद रटेंगे, ठीक है। तो मतलब समझ के रटना हो गया, पर मेरा ध्यान रटाने पे ज्यादा रहेगा। ऑफकोर्स मेरा पलटा जो रहेगा वो रटाने पे थोड़ा ज्यादा रहेगा, बिकॉज मैंने पहले ही बोला था समझने में ज्यादा दिक्कत नहीं आती ऑडिट को, मेन दिक्कत आती है आईसीआई जहां मार्क्स नहीं देता है वो है Rattafication. बच्चे समझ के अपनी मन की लैंग्वेज में लिख के आ जाते हैं, फिर आईसीआई वहां पे मार्क्स नहीं देता। और मैंने पहले ही बोला था रटाने की जिम्मेदारी मेरी होगी, मैं तुमको अपनी अपनी ट्रिक्स वगैरह जो भी कहानियां वगैरह है मैं उसी से रटवाऊंगा, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। मैं मेरी नोट्स के बारे में एक नॉर्मल बता दूं, चलो जिनको नहीं पता है ये नोट्स वैसे जनरली मैं ट्राई करूंगा पीडीएफ चैनल पे शेयर कर दूं थोड़े बहुत कुछ चैप्टर्स, और वैसे मैंने बहुत से चैप्टर पीडीएफ पीडीएफ फ्री में शेयर करेंगे Telegram Channel पे, पर कोशिश करूंगा शेयर करूं या नहीं करूं सोचना पड़ेगा मुझे, बिकॉज मेरी बुक ऑलरेडी मैंने रिलीज कर दी है, सॉफ्ट कॉपी दो सौ एक रुपए की सॉफ्ट कॉपी मिल रही है, मतलब बहुत सस्ती दे रहा हूँ मैं पहले ऑलरेडी। तो देखूंगा अगर ये फ्री में शेयर करा तो, अदरवाइज आप ऑडिट अगर आपको परचेस करनी है तो पीडीएफ परचेस कर सकते हैं। ओनली 500 पेजेस, ओनली 500 पेजेस के अंदर concept as well as questions जितने भी है सारे कवर्ड है, सारे के सारे चार्ट एंड टेबुलर फॉर्मेट के अंदर बुक है अपनी। ओके चलो तो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे और, ठीक है। तो सर ये अब सबसे पहले बताओ Audit Planning, Audit Strategy और एक और होता है ऑडिट प्रोग्राम। Audit Planning हो गई, Audit Strategy हो गई, एग्जीक्यूशन तो बाद में आएंगे अपन, ठीक है। एक होता है सर ऑडिट प्रोग्राम। तो सर ये क्या चीजें होती है, ये क्या चीजें हैं? अब तुम एक बात समझो, अगर तुमको किसी कंपनी की ऑडिट मिली, समझो तुमको एक फिल्म इंडस्ट्री की ऑडिट मिल गई, तुमने आज तक कभी फिल्म इंडस्ट्री की ऑडिट नहीं करी, तुम सीए हो, तुमको नॉर्मल तुमको किराने की दुकान की ऑडिट करना आती है, या तुम नॉर्मल जो जो तुम्हारे पास क्लाइंट एग्जिस्टिंग है उनकी ऑडिट करना आती है, फिल्म इंडस्ट्री की ऑडिट मिल गई तुमको, कोई भी नई ऑडिट या कोई एग्जिस्टिंग ऑडिट भी, तो तुम कैसे ऑडिट करोगे? अब ऐसा तो नहीं है आज तुमको अपॉइंटमेंट लेटर मिला, तुमने साइन इन कर दिया, अगले दिन ऑडिट करने पहुंच गए, अब वहां पे जाके तुम हूंग रहे हो, वहां पे जाके मतलब तुमको समझ नहीं आ रहा भाई, इधर उधर देख रहे हो कि ऑडिट करूं कैसे, ऑडिट शुरू कैसे करनी है, तुमको पता ही नहीं है उस फिल्म इंडस्ट्री पे लॉज एंड रेगुलेशन कैसे लग, कौन से लगते हैं, उन पे कौन से एज और इंडेज लगते हैं, उनका रिवेन्यू कैसे बुक होता है, उनके एक्सपेंस कैसे बुक होते हैं, उनका मेन एक्सपेंडिचर कौन सा है, उन पे क्या मेन रिवेन्यू के सोर्सेस क्या क्या है, वो कहाँ कहाँ पे फ्रॉड होने की चांसेस है, उनको इंटरनल कंट्रोल कैसे चाहिए हो, तुमको तो कुछ भी नहीं पता, तुम ऑडिट कैसे करोगे। तो उसके लिए तुमको पहले से प्रिपेयर होके, खुद का, तुम ऑडिटर हो, तुमको खुद का भी होमवर्क करना पड़ेगा, तुम पहले से प्रिपेयर होके जाओगे, तुम तुम्हारा audit program, audit planning, audit strategy सब बना के जाओगे कि मैंने मेरा होमवर्क कर लिया, कौन कौन से लॉज एंड रेगुलेशन लगते हैं, या यहाँ पे फ्रॉड हो सकता है, ये ऐसे ऐसे मेरे को ऑडिट करनी है, मेरे ये मेरे टीम के तीन चार बंदे जाके ऑडिट करेंगे वहां पे, ये इतनी बड़ी ऑडिट है तो हाँ मेरे को इतनी बड़ी ऑडिट पे ज्यादा बंदे रिपोर्ट करने पड़ेंगे, छोटी ऑडिट है तो कम बंदे रिपोर्ट करने पड़ेंगे, इतने इतने क्वालिफाइड पर्सन चाहिए, इतने अनक्वालिफाइड पर्सन चाहिए, मतलब सब कुछ जितनी भी चीजें सारी की सारी तुमको डिसाइड करनी पड़ेगी। तुमको तुम्हारी ऑडिट की प्लानिंग स्ट्रेटेजी पहले ही बना के जानी पड़ेगी। वहां पे जाके तुम तुम्हारी बेइज्जती नहीं करा के आओगे, वहां पे तुम्हारे फिल्म स्टार खड़े और वो देख रहे हो तुम ऑडिट कैसे कर रहे हो, तुमको खुद को समझ नहीं आ रहा कि ऑडिट करूं कैसे, मुझे कुछ पता ही नहीं इस इंडस्ट्री के बारे में। तो खुद पहले वहां पे जाके बेइज्जती कराने से अच्छा खुद पहले अपना होमवर्क करके जाना कि इस क्लाइंट पे क्या क्या चीजें लगती है, कैसे मुझे ऑडिट करनी है, तो तुमको खुद का होमवर्क करना है। तो अब सर ये तीन चीजें क्या है मेरे होमवर्क में आपको जो ऑडिट करके आनी सर बेटा, जब तीन चीजों के अंदर एक है स्ट्रेटेजी, सेकंड है Audit Plan, तीसरा है प्रोग्राम। तीनों में क्या डिफरेंस है सर? स्ट्रेटेजी जो होता है, ऑडिट स्ट्रेटेजी भी बनता है, Audit Plan भी बनता है, ऑडिट प्रोग्राम भी बनता है। समझो तीनों के अंदर क्या डिफरेंस है, मैं बहुत अच्छे से डिफरेंस समझाता हूं तुमको। ऑडिट स्ट्रेटेजी जो होता है, जो मैंने तुमको बोला था फिल्म इंडस्ट्री की ऑडिट मिली, तो तुम जो एक ब्रॉड ओवरव्यू दिमाग में बना लोगे, ब्रॉड ओवरव्यू ओवरव्यू तुमने दिमाग के अंदर बना लिया, मतलब लिख के भी बनाओगे वो तो ठीक है, ओवरव्यू लिखने भी है वहां पे, पर एक दिमाग के अंदर नॉर्मली समझो ब्रॉड ओवरव्यू जो तुमने पेपर पे भी उतार दिया कि वो ओवरव्यू ओवरव्यू मेरे को ऑडिट कैसे करनी है उसकी। तुमको लगा भाई फिल्म इंडस्ट्री है, तो फिल्म इंडस्ट्री के अंदर सबसे पहले तुम देखोगे कि यार मेरे कौन कौन से बंदे क्वालिफाई है फिल्म इंडस्ट्री की ऑडिट करने के लिए। मुझे पता पड़ा राम श्याम घनश्याम राधेश्याम, राम श्याम घनश्याम राधेश्याम, ये तीन बंदे जो क्वालिफाइड पर्सनल है, ये फिल्म इंडस्ट्री की ऑडिट करके आ जाएंगे अच्छे से। ये तीन बंदे चाहिए। पर अब ये तीन बंदे कब जाएंगे, इनको मैं क्वार्टरली भेजूंगा या मंथली भेजूंगा या ईयरली भेजूंगा या वीकली भेजूंगा, मतलब किस टाइमिंग पे उनको भेजूं, कितने टाइम इंटरवल पे भेजूं। तो मैं दिमाग में पहले मेरी स्ट्रेटेजी बना रहा हूं कि मैं राम श्याम राधेश्याम घनश्याम वगैरह को मैं तीनों को भेजूंगा वहां पे ऑडिट करने, क्वार्टरली ऑडिट करने भेजूंगा, और ये बंदे मुझे रिपोर्ट भी करेंगे क्वार्टरली, जो जो इन्होंने ऑडिट चेक करी है, या मेरे को डे, डेली बेसिस पे रिपोर्ट करेंगे। और मेरी पूरी स्ट्रेटेजी जितनी भी होगी ऑडिट की, मैं दिमाग में पहले ही फ्रेम करके रख लूंगा। एक स्ट्रेटेजी बनाता है ना हर बिजनेसमैन, कोई भी बिजनेस करता है या कोई भी कुछ भी चीज शुरू करता है, सबसे पहले एक स्ट्रेटेजी बनाता है कि मैं काम कैसे करूंगा, ठीक है। तो स्ट्रेटेजी हो गई एक ओवरव्यू। स्ट्रेटेजी क्या हो गई, ओवरव्यू, जो मैंने डिसाइड कर लिया कि मेरे बंदे इस टाइमिंग इंटरवल पे जाएंगे, मेरी ऑडिट का ये ये स्कोप होगा, मैं ये ये चीजें चेक कर लूंगा, मैं यहाँ पे रिवेन्यू चेक करूंगा, वो वो चेक करूंगा, नॉर्मल स्ट्रेटेजी, नॉर्मल चीजें, एक ओवरव्यू बना लिया, ब्रॉड ब्रॉड, ये क्या करा, ऊपर ऊपर से चीजें बनाई, अभी डिटेल में नहीं घुसा हूं मैं, ऊपर ऊपर चीजें बनाई। अब जो मैंने ऑडिट स्ट्रेटेजी ऊपर ऊपर से ओवरव्यू बनाया था उसको मैं डिटेल्ड फॉर्मेट में उतारूंगा Audit Planning के अंदर।
डिटेल्ड फॉर्मेट में उतारूंगा Audit Planning के अंदर। तो मैंने फर्स्ट में क्या बनाया, सबसे पहले बनाया ऑडिट स्ट्रेटेजी, और ऑडिट स्ट्रेटेजी को देख के, मतलब ऑडिट स्ट्रेटेजी को ध्यान में रखते हुए उसके बेसिस पे मैं बनाऊंगा ऑडिट प्लान। अब ऑडिट प्लान जो होगा वो क्या होगा सर, ये जो आपने ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाई थी ना, उसी को डिटेल्ड मैनर के अंदर, उसी को डिटेल्ड मैनर के अंदर मैं अब उतार दूंगा, स्ट्रेटेजी बना दूंगा। पहले मैंने बोला था कि तीन बंदे जाएंगे वहां पे, राधेश्याम, घनश्याम, राम और एक और कोई था, ठीक है, वो तीन बंदे जाएंगे, वो तीन बंदे ऑडिट करेंगे। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, डिटेल्ड के अंदर एक एग्जांपल दे रहा हूँ, नॉर्मल एग्जांपल, डिटेल के अंदर सब कुछ आएगा यहाँ पे डिटेल में। अब मैं उनमें समझाऊँ, राधेश्याम जो है, राधेश्याम जो है और घनश्याम जो है और रामश्याम जो भी है, अब इनके अंदर मैं काम भी बांट दूंगा, मैं यहाँ पे काम बांट दूंगा। ये राधेश्याम है वो फिक्स असेट की चेकिंग करेगा, बोरोइंग की चेकिंग करेगा, और जो घनश्याम है वो डेटर की चेकिंग करेगा, और ये जो, जो भी एक तीसरा बंदा था वो क्रेडिटर की चेकिंग करेगा। मैंने यहाँ पे क्या करा, यहाँ पे काम बांट दिया, मतलब डिटेल के अंदर आ गया। कुल मिला के मैंने वहाँ पे जो ओवरव्यू बनाया था उसको मैं डिटेल के अंदर यहाँ पे ला रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे और भी चेक करूंगा कि यार मेरी टीम के अंदर और क्वालिफाइड बंदे तो है ना सारे के सारे, मेरे को और एक्सपर्ट की मदद लेने की जरूरत तो नहीं है। कोई एक्सपर्ट की मदद लेने की जरूरत है आउटसाइड भी या इनसाइड भी, तो मैं उन एक्सपर्ट को भी हायर करूंगा। मटेरियलिटी में यहाँ पे इवेल्युएट करूंगा, जो मटेरियलिटी निकालते हैं ना कि ऑडिट करने के लिए, समझो दस करोड़ का क्लाइंट है, अगर तुमको वहां पे केवल पांच हजार रुपए की मिस्टेक मिल रही है, दस करोड़ के क्लाइंट का रेवेन्यू है उसका दस करोड़ का प्रॉफिट मान लो, मैं वहां पे केवल पांच हजार रुपए की प्रॉफिट में मिस्टेक चलेगी, पांच हजार का एक वाउचर गायब है, तो क्या तुम उस पर इतना ध्यान दोगे क्या? नहीं ना भाई, हर चीज की एक मटेरियलिटी डिसाइड होती है, हर चीज की मटेरियलिटी। तो तुम मटेरियलिटी डिसाइड करोगे यहाँ पे Audit Planning के अंदर कि कितनी मटेरियलिटी है, कि हाँ भाई दस करोड़ में से मैं एक करोड़ मटेरियलिटी मान के चल रहा हूँ कि एक करोड़ के नीचे अगर कोई भी गलती निकली तो मैं इग्नोर मार दूंगा। मटेरियलिटी भी डिसाइड करूंगा, बहुत सी चीजें डिसाइड करूंगा कि इस कंपनी के ऊपर एएस कौन सा लग रहा है या फिर इंड एएस कौन से लग रहे हैं, इस कंपनी को कौन कौन से गाइडलाइंस नोट फॉलो करने पड़ते हैं, इस कंपनी के ऊपर कौन से लॉज एंड रेगुलेशन लगते हैं, ये सारी चीजें, ये सारी चीजें डिटेल्ड के अंदर। यहाँ पे स्ट्रेटेजी के अंदर मैंने इतना डिटेल में नहीं किया था, स्ट्रेटेजी में नॉर्मल स्ट्रेटेजी फ्रेम करी थी। अब उन चीजों को सबको डिटेल में मैं उतारूंगा ना ये सबको, तो वो Audit Planning कहलाएगा। सर स्ट्रेटेजी और प्लानिंग का मतलब समझ में आ गया। अब ये तीसरी बला क्या है, ये ऑडिट प्रोग्राम नाम की चीज, ऑडिट प्रोग्राम नाम की तीसरी बला क्या है? तो बच्चों जो ऑडिट प्रोग्राम है वो ऑडिट प्रोग्राम होता है, अगर नॉर्मल एक डेफिनेशन बोलूं मैं तुमको, ये होता है ऑडिट प्रोसीजर। ये क्या होता है? ऑडिट प्रोसीजर या फिर स्टेप्स, स्टेप्स या फिर audit procedure to obtain audit evidences, to obtain audit evidences, to obtain audit evidences. मतलब ये स्टेप और ऑडिट प्रोसीजर है to obtain audit evidences, steps and audit procedure to obtain audit evidences. ये जो ऑडिट प्रोग्राम अगर फाइनली बोलूं, ये ऑडिट प्रोग्राम एक एक चीज की स्टेप बाय स्टेप बताता है। समझो, एक एग्जांपल से समझाता हूं। मैंने तुमको Audit Planning के अंदर बोला था कि जो राधेश्याम है वो राधेश्याम वाला बंदा वो फिक्स असेट चेक करेगा और बोरिंग चेक करेगा, फिक्स असेट और बोरिंग चेक चेक करेगा। तो मैंने यहाँ पे प्लानिंग में क्या बताया, तो मैंने काम डिवोट कर दिया था कि फिक्स असेट और बोरिंग चेक करेगा। पर वो फिक्स असेट कैसे चेक करेगा वो प्रोग्राम बताएगा। फिक्स असेट चेक करेगा वो तो मैंने प्लानिंग में बता दिया, अब वो फिक्स असेट को कैसे चेक करेगा, उसकी क्या क्या स्टेप होगी फिक्स असेट को चेक करने के लिए, वो कैसा अपने ऑडिट प्रोसीजर रखेगा, वो ऑडिट प्रोग्राम बताएगा। अब जैसे फिक्स असेट को नॉर्मल बंदा कैसे चेक करेगा, फिक्स असेट को चेक करने के लिए उसको फिजिकल वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, उसका उसका फिजिकल वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, उसका रजिस्टर देखना पड़ेगा कि रजिस्टर में मेंटेन है, उसके जो फिक्स असेट के उसके प्रॉपर्टी के एविडेंस देखेगा, जो भी प्रॉपर्टी के पेपर होते हैं, प्रॉपर्टी के जितने भी पेपर है वो चेक करेगा, और, और जितनी भी चीजें अगर फिक्स असेट लीज पे ले रखी है तो उसका लीज एग्रीमेंट देखेगा। तो अपन ने क्या करा, यहाँ पे प्रोग्राम के अंदर ऑडिट प्रोग्राम बना लिया कि मुझे फिक्स असेट चेक करने के लिए ये ये चीजें, ये ये स्टेप्स, ये ये पूरी स्टेप्स मुझे फॉलो करनी पड़ेगी। वो हो गया स्पेसिफिक हर एक चीज का audit program. Fix asset check करने के लिए मुझे यही ऑडिट प्रोग्राम रखना पड़ेगा, क्रेडिटर चेक करने के लिए मुझे यही ऑडिट प्रोग्राम चेक करना पड़ेगा, इंटरनल कंट्रोल चेक करने के लिए मुझे यही ऑडिट प्रोग्राम बनाना पड़ेगा, फ्रॉड पकड़ने के लिए मुझे यही ऑडिट प्रोग्राम फॉलो करना पड़ेगा। तो ये हो गया ऑडिट प्रोग्राम, हर एक चीज की स्टेप्स, हर एक चीज को चेक करने की स्टेप्स हो गई है एक तरीके से, ठीक है। तो ये हो गया डिफरेंस ऑडिट स्ट्रेटेजी, प्लानिंग और एक ऑडिट प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। तो चलो अब अपन आगे उतरते हैं। अब आओ नीचे, सर ये वापस आ गया ऑडिट स्ट्रेटेजी। हाँ भाई वापस आ गया ये। Audit strategy means it sets a direction, timing and scope of audit. मैंने कहा था स्कोप क्या होगा मेरी ऑडिट का, मुझे ये चीजें चेक करनी है, क्या क्या चीजें चेक करनी है, बड़ी ऑडिट है, छोटी ऑडिट है, मुझे केवल फिक्स असेट चेक करना है, क्वार्टरली चेक करना है, क्या करना है, मतलब मेरे ऑडिट का क्या स्कोप है, किस टाइमिंग पे मुझे चेक करना है, ईयर एंड पे जाके, क्वार्टरली जाके, मंथली जाके। वो जो राधेश्याम घनश्याम वाले बंदे थे वो क्वार्टरली जाएंगे, मंथली जाएंगे, वो सब वो चीजें बतानी है। डायरेक्शन, वो उनको मैं डायरेक्शन दूंगा ना कि किस डायरेक्शन में आपको चेक करना है, किस तरीके से आपको चेक करना है, वो वाली चीजें ऑडिट स्ट्रेटेजी बताएगी टीम मेंबर्स को कि आपको इस तरह से चेक करनी है चीजें, इस तरह से चेक करनी है आपको चीजें। And strategy set then used as a guideline for developing audit plan. जो स्ट्रेटेजी अपन ने बनाई है वो गाइडलाइन की तरह काम करेगी ऑडिट प्लान बनाने के लिए। मैंने बोला ही था स्ट्रेटेजी से ऑडिट प्लान बनता है, तो जो स्ट्रेटेजी बनाई है उसको बेस में लेके, उसको बेस लेके मैं अपना ऑडिट प्लान बनाऊंगा, ठीक है। तो स्ट्रेटेजी बेस लेके मैंने ऑडिट प्लान बनाया। हाँ, अब आओ तुम कि कौन कौन से, ये क्वेश्चन आ गया, इस क्वेश्चन के नीचे मैंने कॉन्सेप्ट डाल दिया, ठीक है ना, मतलब क्वेश्चन था, इस कॉन्सेप्ट का वापस ये इसका आंसर है, तो एक कॉन्सेप्ट भी कवर हो गया, क्वेश्चन भी कवर हो गया। मैंने बुक इसी तरह से फ्रेम करी है और यहाँ पे इनको याद करने की ट्रिक्स हो गई। चलो तो अब आओ बेटा, enumerate the factors, enumerate the factors while while considered while establishing the overall audit strategy and its benefit. जब भी तुम कोई ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाना चाहते हो तो क्या क्या तुम फैक्टर्स कंसीडर करोगे, ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाते हो तुम क्या क्या फैक्टर ध्यान में रखोगे, अपने दिमाग में ध्यान में रखोगे, और ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाने की बेनिफिट क्या क्या है। तो भाई मैं तुमको पहले ट्रिक दे दूं, जो ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाता है ना, ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाता है कौन बनाता है, वो कंपनी का सीईओ बनाता है। केवल ट्रिक है ये, सीईओ नहीं कोई भी बना सकता है, तो मतलब कंपनी का सीईओ, चलो छोड़ो ये ट्रिक है, ओनली ट्रिक की तरफ से लो तुम।
जो ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाता है वो ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाता है सीईओ। सीईओ का क्या नाम है? सीईओ राम प्रसाद। तो ऑडिट स्ट्रेटेजी कौन बनाएगा? ऑडिट स्ट्रेटेजी कौन बनाएगा? CEO Ram Prasad. CEO Ram Prasad audit strategy बनाएगा। सीईओ राम प्रसाद ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाएगा। तो CEO Ram Prasad, CEO Ram Prasad audit strategy बनाएगा। सीईओ राम प्रसाद ऑडिट स्ट्रेटेजी बना तो रहा है। अब इसकी फुल फॉर्म क्या हुई सर? कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ऑडिट। मैं समझाऊंगा क्या है characteristic of audit. Team effort, CEO, O से reporting objective, O Ram Prasad resources, nature timing extent of resources, CEO RP Ram Prasad, RP, RP मतलब राम प्रसाद, आरपी, पी से प्रिलिमिनरी वर्क, सी से मेरे साथ करो तो याद होगा भाई, मेरे साथ बोलो। यहाँ पे क्या हो गया? सीईओ राम प्रसाद। सी से characteristic of engagement, C E, E से factor directing the team efforts, E से मतलब एफर्ट्स हो गया, ओ से objective reporting objective, RP, R से रिसोर्सेज हो गया, पी से प्रिलिमिनरी एक्टिविटीज हो गया, सीईओ राम प्रसाद। अब समझो, मेरे को ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाते वक्त देखनी है कि मेरी ऑडिट स्ट्रेटेजी, ऑडिट जो है ना उसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, मतलब कैरेक्टरिस्टिक मतलब मेरी ऑडिट का स्कोप क्या है, जो जो भी कैरेक्टरिस्टिक है ऑडिट की। मेरी स्ट्रेटेजी लिमिटेड रिव्यू है, ऑडिट को मेरे को किस चीज का करना है, मेरे को लिमिटेड रिव्यू करना है, क्वार्टरली ऑडिट करनी है, मंथली ऑडिट करनी है, इंटरनल ऑडिट है, क्वार्टरली ऑडिट है, क्या है, मतलब कुल मिला के कॉन्करेंट ऑडिट है, सब चीज देखनी है। तो मैं मेरी ऑडिट स्ट्रेटेजी उस हिसाब से बनाऊंगा ना कि ऑडिट क्या, पहले ऑडिट किस हिसाब से, ऑडिट की क्या कैरेक्टरिस्टिक है, तो मैं उस हिसाब से मेरी स्ट्रेटेजी बनाऊंगा। इंटरनल ऑडिट है तो मेरी स्ट्रेटेजी अलग बनेगी, जीएसटी ऑडिट तो मेरी स्ट्रेटेजी अलग बनेगी, स्टैट्यूटरी ऑडिट तो स्ट्रेटेजी अलग बनेगी। तो ऑडिट का क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, फिर टीम के एफर्ट्स क्या क्या, कौन कौन से सिग्निफिकेंट फैक्टर होंगे, मतलब अगर मैं किसी क्लाइंट की इंडस्ट्री कर रहा हूं तो वो कौन कौन से सिग्निफिकेंट फैक्टर है उस क्लाइंट के, कौन कौन से सिग्निफिकेंट फैक्टर है जहां पे मेरे को मेरे टीम मेंबर को बताना है कि यहाँ पे एफर्ट्स ज्यादा डालो, उन उन मेरे को फैक्टर्स पे ध्यान रखना है, मतलब कौन कौन से फैक्टर है जिसकी वजह से आपकी टीम के मेंबर को एफर्ट्स ज्यादा डालने पड़ेंगे। तो consider the factor that are significant in directing engagement team efforts. जहाँ पे मतलब फ्रॉड ज्यादा होगा, रिवेन्यू ज्यादा है, तो वहां पे एफर्ट ज्यादा डालने पड़ेंगे। रिपोर्टिंग ऑब्जेक्टिव, आपका रिपोर्टिंग का ऑब्जेक्टिव क्या है, एज एन ऑडिटर मेरी रिपोर्टिंग का ऑब्जेक्टिव क्या है, मैं एंड में जो रिपोर्ट दूंगा वो किसको देने वाला हूँ, मैं रिपोर्ट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को देने वाला हूँ, शेयर होल्डर को देने वाला हूँ, तो उसका क्या ऑब्जेक्टिव है। हो सकता है मेरा ऑब्जेक्टिव था फ्रॉड को फाइंड करना, हो सकता है मेरा ऑब्जेक्टिव था सर्टिफाई करना कि uh, financial statement true and fair है, या फिर मेरे ऑडिट का कोई और स्ट्रेटेजी था। अलग अलग तरह की स्ट्रेटेजी होती है। टैक्स ऑडिट के अंदर अलग अलग मेरा रिपोर्टिंग ऑब्जेक्टिव होगा, जीएसटी ऑडिट का अलग ऑब्जेक्टिव होगा, कंपनी ऑडिट का अलग ऑब्जेक्टिव होगा। तो मेरी रिपोर्टिंग का ऑब्जेक्टिव क्या था। Nature, timing and extent of resources, मुझे कौन कौन से रिसोर्सेज चाहिए होंगे, क्या क्या नेचर के चाहिए होंगे, किस किस टाइम पे मुझे वो रिसोर्सेज चाहिए होंगे और कितने चाहिए होंगे, मतलब एक्सटेंट, नेचर, टाइमिंग, एक्सटेंट, किस कौन कौन से, मतलब नेचर कौन कौन से किस तरह के रिसोर्सेज चाहिए, टाइमिंग कब कब चाहिए मुझे वो रिसोर्सेज, एक्सटेंट कितने रिसोर्सेज चाहिए, nature, timing, extent of resources, ascertain the nature, timing, extent of resources necessary to perform engagement. Preliminary work जो मैंने, मैं अब ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाते वक्त मैं वो भी देखूंगा, जब मैंने प्रिलिमिनरी मैंने जब एक्सेप्ट करी थी ऑडिट, तो प्रिलिमिनरी कुछ अपना होता है, स्टैंडर्ड ऑफ ऑडिटिंग बताता है एस ए 210 कि आप जब क्लाइंट से मिलते हो तो आप जब नया नया क्लाइंट लेते हो तो आपकी कुछ प्रिलिमिनरी एक्टिविटीज होती है, क्लाइंट के बारे में आपको समझना होता है, क्लाइंट से कुछ कुछ चीजें आपको डिटेल लेनी होती है। तो मैंने जब स्टार्टिंग में क्लाइंट को प्रिलिमिनरी समझा था कि क्लाइंट ऐसा ऐसा है, क्लाइंट का इस तरह का बिजनेस है, उस तरह का बिजनेस है, तो वो चीजें मैं दिमाग में ध्यान में रख के अपनी स्ट्रेटेजी बनाऊंगा। वो प्रिलिमिनरी वर्क जो मैंने करा था वो चीज ध्यान में रख के मैं मेरी स्ट्रेटेजी बनाऊंगा। तो सीईओ रामप्रसाद बनाएगा स्ट्रेटेजी, ठीक है। अब इसके बेनिफिट क्या होता है स्ट्रेटेजी बनाने के? स्ट्रेटेजी बना के बेनिफिट होते हैं भाई, तुम ट्रिक बता रहा हूं, तुम क्वालिटेटिव क्वालिटी वाले रिसोर्सेस को एम्प्लॉय करोगे, क्वालिटी वाले रिसोर्सेस को एम्प्लॉय करोगे, मतलब मेरी टीम, मैं मेरी क्वालिटी वाले रिसोर्सेस को एम्प्लॉय करूंगा, नौकरी करूंगा, नौकरी दूंगा, क्वालिटी वाले रिसोर्सेस को एम्प्लॉय करोगे, अलोकेट करोगे किस टाइमिंग पे, अलोकेट करोगे किस टाइमिंग पे। पहले तो मैंने रिसोर्सेज को एम्प्लॉय, मैंने जो मैं मेरे को किसी की ऑडिट करने जाना है तो मेरे को मेरी टीम की जरूरत होगी, तो मैं उन टीम वालों को पहले तो मैं मेरा एम्प्लॉय बनाऊंगा, मतलब बाहर से बंदे ढूंढूंगा, एम्प्लॉय बनाऊंगा, टीम वालों को क्वालिटी बंदों को, क्वालिटी वाले बंदों को एम्प्लॉय करूंगा, उन क्वालिटी वाले बंदों को मैं मेरे फिर ऑडिट असाइनमेंट्स पे अलोकेट करूंगा, उन क्वालिटी वाले बंदों को मैं ऑडिट असाइनमेंट पे अलोकेट करूंगा। पर अलोकेट किस टाइमिंग पे करना है, क्वार्टरली करना है, मंथली करना है, ईयरली करना है, वो वाली चीज आ गई। तो उन बंदों को जो मैंने रिक्रूट करे, क्वालिटी वाले बंदे जो मैंने एम्प्लॉय करे, उनको जो अलोकेट करना है वो किस टाइमिंग पे करना है। और जब फाइनली सबको मैंने अलोकेट कर दिया, सबको अपनी अपनी टाइमिंग पे अलोकेट कर दिया, तो मुझे बाद में उनको प्रॉपरली मैनेज करना पड़ेगा, मुझे बाद में उनको प्रॉपरली मैनेज करना पड़ेगा, प्रॉपरली क्या करना पड़ेगा, उनको सबको मैनेज करना पड़ेगा। तो ठीक है, तो अब स्ट्रेटेजी का क्या बेनिफिट मिल जाता है, आप अगर ऑडिट स्ट्रेटेजी बना लोगे तो आपको क्वालिटी वाले रिसोर्सेज एम्प्लॉय करने होंगे आप, और क्वांटिटी कितने एलोकेशन करने हैं आपको वो सब पहले ही आइडिया लग जाएगा। स्ट्रेटेजी में सब कुछ मैं पहले कर लूंगा कि किस किस को मेरे को एम्प्लॉय करना है, कितनी कितनी क्वांटिटी में कितने कितने बंदे डालने हैं, कि चार बंदे यहाँ पे डालने हैं, पांच बंदे उधर डालने हैं, ये इधर उधर बंदे डालने हैं, और किस टाइमिंग पे बंदों को डालना है वो आप स्ट्रेटेजी में पहले ही डिसाइड कर लोगे और उनको आप मैनेज अच्छी तरीके से कर पाओगे अगर आपने ऑडिट स्ट्रेटेजी बना ली तो। तो क्वालिटी ऑफ रिसोर्सेज, जो बंदे आप जो भी डिवोट करने वाले हो वो स्किल्ड पर्सन होने चाहिए, आप स्किल वाले पर्सन यूज करना, मतलब कि आपको हो सकता है कि एक क्लाइंट है वो कोई, तो वहाँ पे आपको चार स्किल बंदे चाहिए, दो अनस्किल बंदे चाहिए, अनस्किल बंदे नॉर्मल टाइपिंग वाले वर्क के लिए, ठीक है। तो वो आपको चेक चेक करनी पड़ेगी जो एम्प्लॉय करोगे आप क्वालिटी वाले बंदे से, जो अलोकेट करोगे आप क्वांटिटी ऑफ रिसोर्सेज, क्वालिटी जो मैंने बोला ना ऑडिट वाले, ऑडिट जो ऑडिट है मेरी क्लाइंट की, तो उस पर मैं अलोकेट करूंगा बंदे, तो वो अलोकेट किधर कितने बंदे अलोकेट करने हैं, अगर हाई रिस्क एरिया है तो ज्यादा बंदे अलोकेट करने हैं, कम रिस्क एरिया है तो कम बंदे अलोकेट करने हैं, वो चीज हो गई। यहाँ पे होगा कहीं पे सेम केस हाई रिस्क एरिया पे ज्यादा बंदे अलोकेट करने, ये सारे वही एग्जाम्पल है जो मैं तुमको बोल रहा हूँ, वही लिखा हुआ है अंदर। टाइमिंग, मुझे कब उनको टाइमिंग पे कि इंटरिम स्टेज पे करना है उनको या ईयर एंड पे करना है या कैसे कब कब उनको अलोकेट करना है, मैनेज करना रिसोर्सेज को, मैनेज मतलब डायरेक्ट सुपरवाइज करना, उन रिसोर्स को मैंने अलोकेट कर दिया प्रॉपर टाइमिंग पे, अब डायरेक्ट सुपरवाइज होकर करना, ठीक है। तो सीईओ रामप्रसाद स्ट्रेटेजी बनाएगा और उसकी बेनिफिट क्या होंगे सीईओ रामप्रसाद की स्ट्रेटेजी बनाने से, क्वालिटी वाले बंदों को एम्प्लॉय करूंगा, अलोकेट करूंगा प्रॉपर टाइमिंग पे और बाद में उनको मैनेज और सुपरवाइज करूंगा।
ठीक है, अब बताओ what factor would you consider in formulating audit strategy of a online com-, online shopping company. यहाँ पे मेन क्या है, ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी। अगर तुम ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी की स्ट्रेटेजी बनाना चाह रहे हो तो क्या क्या फैक्टर तुम ध्यान में रखोगे। तो भाई अगर तुम ऑनलाइन शॉपिंग इंडस्ट्री की, अ, अ, ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी की अगर तुम स्ट्रेटेजी बनाना चाहते हो तो सबसे पहले तो एक जनरल फैक्टर ध्यान में रखना। जनरल फैक्टर कौन से थे जो ऊपर तुमने पढ़े थे ना, क्या थे वो, सीईओ रामप्रसाद। तो वो वाले एक तो एक्सप्लेन कर देना है। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है refer above answer for factors topic, जो फैक्टर वाला टॉपिक था ना ऊपर सीईओ रामप्रसाद, एक तो वो तो लिखने ही लिखने, उसके अलावा और क्या लिखना है तुमको, ये एक स्पेसिफिक फैक्टर भी देखने पड़ेंगे। तो जनरल फैक्टर हो गया, हर कंपनी की मैं स्ट्रेटेजी बनाऊंगा तो ये फैक्टर तो फॉलो करने ही करने सीईओ रामप्रसाद वाले। पर अगर हर एक कंपनी स्पेसिफिक मुझे कुछ फैक्टर एडिशनल भी डालने पड़ेंगे, तो ऑनलाइन शॉपिंग के अंदर मुझे ये फैक्टर एडिशनली डालने हैं। ठीक है, तो पहले मैं याद करा देता हूँ, चलो इसको नॉर्मल याद करने की ट्रिक क्या होगी। अगर जो स्पेसिफिक फैक्टर है उसको याद कैसे करना है, स्पेसिफिक फैक्टर को बेटा ऐसा याद रखना है, कोई भी ट्रांजेक्शन हुआ, कोई भी ट्रांजेक्शन हुआ किसी कंपनी के अंदर, तो उस ट्रांजेक्शन को मैं क्या करूंगा, एक जर्नल एंट्री पास करूंगा। उस ट्रांजेक्शन की मैं जर्नल एंट्री पास करूंगा। ट्रांजेक्शन हुआ, ट्रांजेक्शन की जर्नल एंट्री पास करी, और जो जर्नल एंट्री पास करी वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में रिफ्लेक्ट कर जाएगा। नॉर्मल प्रोसेस है ना, कोई भी ट्रांजेक्शन हुआ उस ट्रांजेक्शन की मैं जर्नल एंट्री पास करूंगा, कोई ट्रांजेक्शन हुआ उसकी जर्नल एंट्री पास करूंगा, और जो जर्नल एंट्री मैंने पास करी तो सिस्टम से वो ऑटोमेटिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट में चढ़ जाएगा, सिस्टम से ऑटोमेटिक फाइनेंशियल स्टेटमेंट में चढ़ जाएगा वो। ठीक है, तो ये हो गई नॉर्मल ट्रिक। अब मैंने क्या बोला, कोई ट्रांजेक्शन हुआ, ट्रांजेक्शन मतलब ये दो पॉइंट आ गए, ट्रांजेक्शन से दो पॉइंट आ गए, जर्नल एंट्री पास करने से एक पॉइंट आ गया, और वापस फाइनेंशियल स्टेटमेंट से दो पॉइंट आ गए, फाइनेंशियल स्टेटमेंट से दो पॉइंट आ गए। तो कोई भी ट्रांजेक्शन करा मैंने तो उसकी मैं पहले जेवी पास करूंगा, फिर वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ऑटोमेटिक चढ़ जाएगा। तो अब मैं तुमको समझाता हूं क्या है ये क्लास ऑफ ट्रांजेक्शन। तुमको वो, वो ऑनलाइन शॉपिंग वाले की कंपनी की अगर तुम ऑडिट कर रहे हो तो तुमको वो, वो क्लास ऑफ ट्रांजेक्शन देखने हैं जो सिग्निफिकेंट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, क्लास ऑफ ट्रांजेक्शन जो सिग्निफिकेंट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, और जो सिग्निफिकेंट नहीं है वो भी देखने हैं। तो क्या जो ट्रांजेक्शन सिग्निफिकेंट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में और other than the transaction that are significant to FS. एक तो क्या वो, वो दो तरह के ट्रांजेक्शन हो गए, ट्रांजेक्शन में दो तरह के, which are significant to FS and which are not significant to FS, significant to FS and other than transaction significant to FS. तो सबसे पहले तुमको वो, वो ट्रांजेक्शन देखने हैं जो एफएस में सिग्निफिकेंट हो, और सेकंड तुमको देखना है कि जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है तुम्हारा, जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है कंप्यूटर का, वो कैसे उन इवेंट और कंडीशन को पकड़ लेता है, कैप्चर कर लेता है जो सिग्निफिकेंट नहीं है एफएस में तो भी। फिर उसके बाद मैं जर्नल एंट्री पास करूंगा। जर्नल एंट्री से यहाँ पे क्या मतलब है कि जो जर्नल एंट्री तो तुम जर्नल वाउचर चढ़ा रहे हो उसके ऊपर क्या क्या कंट्रोल लगे हुए हो, कोई नॉन स्टैंडर्ड जर्नल एंट्री या कोई नॉन रिकरिंग जर्नल एंट्री है कि ये जर्नल एंट्री तो मतलब होती नहीं है जनरली, कोई नई स्पेसिफिक जर्नल एंट्री आई, फ्रॉड टाइप वाली कोई जर्नल एंट्री आई तो उस पर तुम्हारा कोई कंट्रोल है क्या जर्नल एंट्रीज के ऊपर, ठीक है। तो control surrounding the journal entries, ठीक है। अब उसके बाद फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट से दो पॉइंट आ जाएंगे वापस, ट्रांजेक्शन, ट्रांजेक्शन से जेवी, जेवी से फाइनेंशियल स्टेटमेंट।
तो अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट से देखो, जो ट्रांजैक्शन हुआ था इनिशिएट हुआ, ट्रांजैक्शन इनिशिएट हुआ, रिकॉर्ड हुआ, प्रोसेस होके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में चले गया। ट्रांजैक्शन इनिशिएट हुआ, ट्रांजैक्शन इनिशिएट हुआ, रिकॉर्ड हुआ, रिकॉर्ड को प्रोसेस करा, ट्रांजैक्शन इनिशिएट हुआ, रिकॉर्ड हुआ, रिकॉर्ड को प्रोसेस करा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन गया। तो ये जो पूरा का पूरा प्रोसेस है वो चाहे मैनुअल करते हो तुम या फिर इंफॉर्मेशन सिस्टम कंप्यूटर के थ्रू करते हो, तो उसका पूरा का पूरा प्रोसेसर क्या है, मुझे पूरा का पूरा प्रोसेसर समझना पड़ेगा। जो भी ट्रांजेक्शन इनिशिएट हो गया है, इनिशिएट से रिकॉर्ड होगा, रिकॉर्ड से प्रोसेस होगा और प्रोसेस से वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जाएगा। तो ये चाहे इंफॉर्मेशन सिस्टम के थ्रू करते हो या मैनुअली करते हो, उनको पूरा का पूरा वो प्रोसेस समझना है। तो procedure both within information technology and manual system by which transaction are initiated, record, process and transfer to general ledger and reported to financial statement. ठीक है, अब ये वाला सेम की सेम लाइन उठा के transaction which are initiated to process to transfer, ये वाली पूरी की पूरी लाइन उठा के नीचे सेम शेप दो, use to initiate transaction record transaction. तो अब बस यहाँ पे जोड़ लेना कि ये वाले जो ट्रांजैक्शन इनिशिएट रिकॉर्ड वगैरह थे तो उसका कोई अकाउंटिंग रिकॉर्ड भी तुम मेंटेन करते होंगे, जितने भी ट्रांजैक्शन इनिशिएट रिकॉर्ड वगैरह हुए होंगे तो उसके अकाउंटिंग रिकॉर्ड भी मेंटेन करते होंगे, तो उस अकाउंटिंग रिकॉर्ड के बारे में तुमको जानना है। Related accounting record use to initiate record process report transaction, क्या वो सही तो है ना, वो गलत तो नहीं है, चाहे वो मैनुअल हो या इलेक्ट्रॉनिक हो। तो ये सारे पॉइंट हो गए, याद भी हो गया, सीईओ रामप्रसाद जनरल फैक्टर्स और बाकी पास जेवी, सॉरी ट्रांजैक्शन हुआ, ट्रांजैक्शन से जेवी, जेवी से फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये हो गया specific factor for online shopping company. अब सर ऑडिट स्ट्रेटेजी कंप्लीट हो गया, अब अपन पहुंच रहे ऑडिट प्लान पे। ये हो गया ऑडिट प्लान। ऑडिट प्लान क्या होता है सर? मैंने बताया था ऑडिट स्ट्रेटेजी एक ब्रॉड ओवरव्यू होता है, उसको अपन जब डिटेल में उतारते हैं तो ऑडिट प्लान कहलाता है वो। तो अब बताओ ऑडिट प्लान क्या होता है? Audit plan is a road map to conduct audit. Audit plan में एक रोड मैप है, पूरा का पूरा रोड मैप दे रखा है तुमको, पूरा का पूरा रोड मैप कि ऐसे ऐसे ऑडिट करनी है, इस तरीके से करनी है। अगर ऑडिट मैप अगर नहीं होगा तो तुम इफिशिएंटली ऑडिट नहीं कर पाओगे। Much more detailed than audit strategy, ये देखो much more detailed than audit strategy. Audit planning necessary है effective and efficient timely manner में ऑडिट खत्म करने के लिए। Effective efficiently and timely manner में अगर तुमको ऑडिट कंप्लीट करनी है तो तुमको ऑडिट प्लान बना लेना चाहिए। मैंने ये चीज तुमने बहुत बार पहले भी सुनी होगी लोगों से कि कोई काम अगर आप करना चाह रहे हो उससे पहले आप अच्छे से प्लानिंग बना लो। मैं मेरे लेक्चर्स जैसे इतने टाइम से यूट्यूब पे पूरे इसलिए नहीं डाल रहा था क्योंकि मेरी प्लानिंग पूरी नहीं थी। प्लानिंग इन द सेंस मेरी बुक पूरी नहीं बनी थी। अब मैंने फाइनल जब मेरे सारे नोट्स प्रॉपर बना लिए उसके बाद मैं फुल लेक्चर यहाँ पे डालना शुरू हुआ हूँ। तो मेरी प्लानिंग थी पूरी की पूरी बुक मैं पूरी प्रिपेयर करूंगा, उसके बाद मैं अब इफेक्टिवली और इफिशिएंटली पढ़ा, अब मैं तुमको पढ़ा पाऊंगा मेरी बुक के थ्रू। ठीक है, अब planning is not a discrete facts but a planning जो होता है ना वो कंटिन्यूअस प्रोसेस है, केवल एक बार प्लानिंग करने से काम नहीं होगा। प्लानिंग कंटिन्यूअस प्रोसेस है, एक प्लानिंग खत्म हुई तो तुमको दूसरी प्लानिंग खत्म करनी पड़ेगी, एक ऑडिट असाइनमेंट खत्म हुआ दूसरा ऑडिट असाइनमेंट के लिए तुमको प्लानिंग करनी पड़ेगी, तुमने रिवेन्यू की ऑडिट खत्म करी तो तुमको फिक्स असेट की ऑडिट करनी पड़ेगी, तो सबके लिए प्लान बनाना पड़ेगा। तो प्लानिंग एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, एक ऑडिट खत्म होती है फिर दूसरी ऑडिट का प्लान बनाना है, दूसरी खत्म होती है तीसरी ऑडिट का प्लान बनाना है। तो प्लानिंग एक क्या है, कंटिन्यूअस प्रोसेस है बेटा, वो डिस्क्रीट प्रोसेस नहीं है, कंटिन्यूअसली चलता जाएगा वो। ठीक है, तो ये रहा planning is not a discrete phase, is rather continuous and iterative process. ठीक है, तो प्लानिंग में तुमको क्या क्या चीजें कंटिन्यूअस बेसिस पे ध्यान में रखनी पड़ती है। Planning include need to consider such matter, क्या क्या मैटर ध्यान में रखने पड़ते हैं तुमको, ध्यान में रखने पड़ते हैं। तुमको अगर एक ट्रिक दूं याद करने की तो प्लानिंग कौन सबसे ज्यादा करता है चीजें करने के पहले? नॉर्मल एक ट्रिक है, बाकी इसको दिल पे मत लेना। प्लानिंग ज्यादा करता है मेल ओ, मेल, मेल और फीमेल वाले मेल ओ, मेल ओ। हर चीज करने के पहले प्लानिंग करेगा, सोचता फिरेगा कि यार ये करूं नहीं करूं, ऐसे करूं ऐसे करूं, कहीं भी कूदने के पहले पहले बहुत प्लानिंग करेगा। कौन करेगा? मेल। कौन करेगा? और प्लानिंग मेल करेगा। स्ट्रेटेजी कौन बनाता है? सीईओ रामप्रसाद बनाता है, ठीक है ना। स्ट्रेटेजी कौन बनाता है? सीईओ रामप्रसाद बनाता है। और जो ऑडिट प्लान, ऑडिट प्लान कौन बनाता है अच्छे से? वो बनाता है मेल ओ, मेल ओ। तो कंटिन्यूअस प्रोसेस है, कंटिन्यूअस प्रोसेस है ऑडिट प्लान। और कंटिन्यूअसली कौन सोचता रहता है, कंटिन्यूअसली कौन दिमाग लगाता रहता है? वो मेल ओ, मेल ओ, मेल ओ, ठीक है। तो मेल ओ से नॉर्मल ट्रिक क्या हो गई? एम से मटेरियलिटी, एम से मटेरियलिटी, ए से एनालिटिकल प्रोसेसर, एल से लीगल एंड रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, ई से एक्सपर्ट, ओ से other risk assessment processor. Mail O materiality, mail materiality, M से मटेरियलिटी, ए से एनालिटिकल प्रोसेसर। मेरे साथ साथ बोलो तो याद होगा। एम से मटेरियलिटी, ए से एनालिटिकल प्रोसेसर, एल से लीगल एंड रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, ई से एक्सपर्ट, ओ से अदर रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर, ठीक है। तो ये हो गया मेल ओ। अब तुमको जब प्लानिंग, जब तुम प्लानिंग कर रहे हो तो कंटिन्यूअसली तुमको मटेरियलिटी इवेल्युएट करनी पड़ेगी कि कंटिन्यूअसली अभी कोई भी चीज नई दिमाग में आ गई, कुछ भी नई चीज फाउंड हो गई कि यार पहले लगा था फ्रॉड नहीं है पर अब लग रहा है कि फ्रॉड ज्यादा है, तो मटेरियलिटी भाई उस हिसाब से मेरे को रिवाइज करनी पड़ेगी। एनालिटिकल प्रोसीजर, एनालिटिकल प्रोसीजर देखने पड़ेंगे रिस्क असेसमेंट प्रोसेस करने के लिए। हर बार मुझे एनालिटिकल प्रोसेसर बदलने पड़ेंगे, ऑडिट करता जाऊंगा, कुछ भी नई नई चीज सामने आई तो एनालिटिकल प्रोसेसर बदलने पड़ेंगे। मेरे को अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर चाहिए होगी मुझे लीगल एंड रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की, जिसकी भी मैं ऑडिट कर रहा हूँ। मुझे देखना पड़ेगा कि मुझे एक्सपर्ट को इन्वॉल्व करना है क्या मेरी ऑडिट में। हो सकता है कि मुझे लाइक एक्चुअरी जनरली एक्सपर्ट होते हैं कि मुझे नहीं पता कि इस बिल्डिंग की वैल्यूएशन कितनी है, मैं कैसे बताऊंगा, उसके लिए मुझे एक्चुअरी को बुलाना पड़ेगा, वो एक्चुअरी इसकी वैल्यूएशन करके बुलाएंगे तो वो एक्सपर्ट हो गया। और जो भी अदर रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर होते हैं वो, वो मुझे प्लानिंग करते वक्त पता रखने पड़ेंगे, मतलब वो चीजें मुझे प्लानिंग करते वक्त दिमाग में रखनी पड़ेगी, ठीक है। अब आ गया मेल हो गया, सीईओ रामप्रसाद हो गया। अब short note and content of audit plan. Audit plan के अंदर क्या क्या चीजें होती है? ऑडिट प्लान के अंदर कुछ नहीं होता, रैप फैप ओएप। मेरे साथ बोलो, ऑडिट प्लान के अंदर क्या क्या होता है, क्या क्या कंटेंट होते हैं? रैप फैप ओएप, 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 खत्म। Risk assessment procedure, further audit procedure, other audit procedure, खत्म। Risk assessment procedure, further audit procedure and audit audit procedure. तो क्या क्या कंटेंट होते हैं ऑडिट प्लान के अंदर? Risk assessment procedure, further audit procedure and other audit procedure, बस यही होते हैं कंटेंट ऑडिट प्लान के। सर रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर क्या होता है? रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर होता है एज पर एस 315 रिस्क को असेस करना। किसी भी क्लाइंट की आप ऑडिट करना चाह रहे हो, सबसे पहले आपको वहां पर रिस्क असेस करनी होती है, किस किस एरिया के अंदर रिस्क हो सकती है, किस किस एरिया के अंदर रिस्क हो सकती है, वो रिस्क को ढूंढना, असेस करना मतलब ढूंढना, एक तरीके से रिस्क असेस करना। जब आपको रिस्क मिल गई, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर हो गया एज पर एस 315, आपको जब रिस्क असेस कर ली तो अब रिस्क को आपको रिस्पॉन्ड देना पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, रिस्क को रिस्पॉन्ड देना पड़ेगा। रिस्क मिल गई तो अब सोना थोड़ी ना है कि यार रिस्क ढूंढ ली अब सो जाओ। भाई रिस्क ढूंढी तुमने किस लिए, उस रिस्क को खत्म करने के लिए। तो अब उस रिस्क को रिस्पॉन्ड देना पड़ेगा। रिस्क को रिस्पॉन्ड कैसे दोगे तुम, फर्दर ऑडिट प्रोसीजर करके। रिस्क को रिस्पॉन्ड कैसे दोगे तुम, फर्दर ऑडिट प्रोसीजर करके। फर्दर ऑडिट प्रोसीजर जो ऐसे 330 के अंदर दे रखे है, फर्दर ऑडिट प्रोसीजर ऐसे 330 के अंदर दे रखे है, वो ऐसे 330 के अंदर फर्दर ऑडिट प्रोसीजर दे रखे कि अब तुम ये ये काम करके फर्दर ऑडिट प्रोसीजर करके रिस्क को रिस्पॉन्स करो, ठीक है। तो रैप, फिर फैप, रैप क्या होगा, फैप क्या होगा, फिर ओएफ, ओएफ से other planned audit procedure, other planned audit procedure, risk assessment procedure, further audit procedure, other planned audit procedure, ठीक है। तो nature, timing and extent of NT of RAP, nature, timing, extent of FAP, ये सब मुझे डॉक्यूमेंट करके रखने पड़ेंगे कि मैं रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर को कैसे करूंगा, नेचर, टाइमिंग, एक्सटेंट क्या हो गया, और NT of FAP, NT of RAP, NT of FAP और ओएफ, ठीक है। एक और audit plan is more detail than strategy, बताया था, सेम चीजें, सेम चीजें। रिलेशनशिप क्या होती है Audit Plan and Strategy के लिए? रिलेशनशिप क्या है Audit Plan and Strategy के लिए? ऊपर जब तुमको मैंने ऊपर ऊपर समझाया था, सब वहां पे समझा दिया था कि Audit Plan और स्ट्रेटेजी में क्या डिफरेंस होते हैं भाई, क्या क्या रिलेशनशिप है भाई, दोनों के दोनों इंटर रिलेटेड है। पहले ऑडिट स्ट्रेटेजी बनेगी, मेरी, मेरी तरफ देखो, उसके बाद अपना आ जाएगा। पहले ऑडिट स्ट्रेटेजी बनेगी, उसके बाद Audit Plan बनेगा। पहले ऑडिट स्ट्रेटेजी बन रही है, उसके बाद Audit Plan बनेगा। तो ऑफकोर्स सीधी बात है, मैंने तुमको बताया Audit Plan बहुत डिटेल में होगा। Audit Plan डिटेल में होगा, उसके अंदर nature, timing, extent of all audit procedure देंगे अपन, NT of all audit procedure देंगे अपन। दोनों के दोनों Audit Plan और स्ट्रेटेजी होते हैं, इंटर रिलेटेड होते हैं। अगर एक में चेंज हुआ तो दूसरे में भी चेंज करना पड़ेगा। ऊपर सब चीज समझाई थी, बस याद अपने आप होगी, हो गई होगी वो तो। तो प्रिपेयर बिफोर Audit Plan, जो स्ट्रेटेजी होती है ना वो बनाते हैं प्रिपेयर बिफोर Audit Plan, और जो प्लान होता है वो बाद में बनाते हैं। तो strategy provide a guideline for developing an audit plan, that's why audit plan is more detail. Audit plan more detail के अंदर होता है, उसके अंदर एनटी ऑफ ऑडिट प्रोसेसर होता है। दोनों के दोनों इंटर रिलेटेड होता है, किसी भी एक में चेंज होने से दूसरे में चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। ये चीज समझाई थी तुमको मैंने, इसको मैंने एक यहाँ पे पोर्शन में बांट दी। स्ट्रेटेजी प्लान, स्ट्रेटेजी पहले बनती है, प्लान बाद में बनता है। स्ट्रेटेजी की गाइडेंस के हिसाब से प्लान ज्यादा डिटेल में होता है क्योंकि उसमें एनटी ऑफ ऑडिट प्रोसीजर होता है और दोनों के दोनों इंटर रिलेटेड होते हैं, ठीक है। ओके नेक्स्ट, बेनिफिट क्या होता है भाई प्लानिंग का? तुमको प्लानिंग क्यों करनी है? मैं तुमको वहां पे बोला था, तुम वहां पे जाके अपनी टीम को ले जाके वहां पे पहुंच गए फिल्म इंडस्ट्री के सामने, तुम पे सब हंस रहे वहां पे, तुम्हारी खिल्ली उड़ा रहे कि ये बंदा ऑडिटर आ गया, इसको पता ही नहीं ऑडिट कैसे करनी है। तो इसीलिए तुमको प्लान पहले से बनाना पड़ेगा। अब मैं प्लान बनाऊंगा तो इफिशिएंटली ऑडिट कर पाऊंगा। तो अगर मैं इसकी नॉर्मल एक ट्रिक दूं, अगर तुमने Audit Plan बना लिया तो तुम इंगेजमेंट टीम को इंपॉर्टेंट तौर से मैनेज कर सकते हो। इंगेजमेंट टीम को, जो इंगेजमेंट टीम है उसको इंपॉर्टेंट तौर पे, इंपॉर्टेंट तौर पे प्रॉपरली मैनेज कर सकते हो। इंगेजमेंट टीम को इंपॉर्टेंट तौर पे प्रॉपरली मैनेज कर सकते हो। इंगेजमेंट टीम को, मेरे साथ बोलो तो ही याद होगा भाई। इंगेजमेंट टीम को आ, मैं भूल गया, इंगेजमेंट टीम को इंपॉर्टेंट तौर पे प्रॉपरली मैनेज कर सकते हो। इंगेजमेंट टीम को प्रॉपरली इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट तौर पे प्रॉपरली मैनेज कर सकते हो, ठीक है। तो अब बेनिफिट क्या है?
यहाँ मैंने लिखी है ट्रिक, एंगेजमेंट टीम को इंपॉर्टेंट तौर पे प्रॉपरली मैनेज कर सकते हो। तो अब यहाँ पे एक आ गया एंगेजमेंट टीम, एंगेजमेंट टीम को इंपॉर्टेंट तौर पे प्रॉपरली मैनेज कर सकते हो, एंगेजमेंट टीम को प्रॉपरली इंपॉर्टेंट तौर पे प्रॉपरली मैनेज कर सकते हो, एंगेजमेंट टीम को इंपॉर्टेंट तौर पे प्रॉपरली मैनेज कर सकते हो। तो एंगेजमेंट टीम, एंगेजमेंट टीम तुम Audit Planning करोगे तो Audit Planning से क्या होगा, Audit Planning का इंपॉर्टेंस में हो जाएगा कि तुम जो अच्छी वाली ऑडिट टीम है उसको सेलेक्ट कर सकते हो। एंगेजमेंट टीम को सेलेक्ट करना, डायरेक्ट सुपरवाइज करना, सेलेक्ट भी करोगे एंगेजमेंट टीम को समझो, सेलेक्ट भी करोगे उनको डायरेक्ट सुपरवाइज भी करोगे। सेलेक्ट करने के बाद उनको डायरेक्ट और सुपरविजन भी तो करना पड़ेगा, उनको डायरेक्शन देनी पड़ेगी, ऐसे ऐसे ऑडिट करो, सुपरविजन देना करना पड़ेगा उनके काम का। तो एंगेजमेंट टीम को एंगेजमेंट टीम को सबसे मैं सिलेक्शन करूंगा, उनको डायरेक्शन सुपरविजन करूंगा और बाद में जो उनका काम हो जाएगा उनको कोऑर्डिनेट भी करूंगा, बाद में जो उनका काम हो जाएगा उसको कोऑर्डिनेशन भी करूंगा। तो तीनों पॉइंट जो हो गए, ये तीन पॉइंट हो गए इसके रिलेटेड, एंगेजमेंट टीम के रिलेटेड। एंगेजमेंट टीम को सिलेक्शन करूंगा मैं, डायरेक्शन सुपरविजन भी करूंगा और उसके बाद में जो भी काम हो जाएगा उसको कोऑर्डिनेशन भी करूंगा मैं, ठीक है। तो एंगेजमेंट टीम को इंपॉर्टेंट तौर पे मैनेज करता हूं, मैनेज करता हूं मैं। इंपॉर्टेंट तौर मतलब जो भी अब तुम Audit Planning कर रहे हो तो Audit Planning से तुमको पता पड़ जाएगा कि इंपॉर्टेंट एरिया कौन कौन से, किस पे ज्यादा ध्यान देना है, किस पे कम ध्यान देना है। तो इंपॉर्टेंट एरिया तुमने पहले ही पता कर लिया तो उधर ज्यादा ध्यान दोगे, जो लेस इंपॉर्टेंट है उधर कम ध्यान दोगे। तो वैसे ही इंपॉर्टेंट एरिया कौन कौन से और इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम कौन कौन सी है, तो इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम पे मैं पहले ध्यान दूंगा। भाई तुमने सुना ही होगा ना, आ, क्या नगर बचाने के चक्कर में कुछ होता है ना, नगर घर बचाने के चक्कर में पूरा शहर जला दिए, ऐसा कुछ होता है ना। तो अब तुम पता चला छोटी छोटी प्रॉब्लम पे ध्यान में रखते हुए तुम पूरी छोटी छोटी प्रॉब्लम पे ध्यान रख रहे हो, पता चला बहुत बड़ी बड़ा सा फ्रॉड है वो तुम्हारी पूरी पूरी ऑडिट को सत्यानाश कर रहा है। तुम छोटी प्रॉब्लम पे ध्यान दे रहे हो, वहां पे बड़ा प्रॉब्लम पूरी ऑडिट का सत्यानाश कर रहा है, ठीक है। तो अब इंपॉर्टेंट तौर पे मैनेज करता है, तो इंपॉर्टेंट तौर पे क्या हो गया, इंपॉर्टेंट एरिया पे मैं ज्यादा अटेंशन दूंगा और जो भी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम होगी, इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम होगी उसको मैं टाइमली रिजॉल्व कर पाऊंगा, ठीक है। तो एंगेजमेंट टीम को, एंगेजमेंट टीम के अंदर तीन ऑप्शन आ गए, सिलेक्शन करना, डायरेक्ट सुपरवाइज करना और उनको कोऑर्डिनेट करना। इंपॉर्टेंट पे इंपॉर्टेंट एरिया और इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम, मतलब पोटेंशियल प्रॉब्लम पे मैं जल्दी ध्यान दूंगा और उनको मैं प्रॉपरली मैनेज कर पाऊंगा ऑडिट को प्रॉपरली, और proper organisation and management of audit में कर पाऊंगा। अगर मैं प्लानिंग अच्छी है तो मैं प्रॉपरली ऑर्गेनाइज कर पाऊंगा ऑडिट को और मैनेज कर पाऊंगा, ठीक है। तो इंपॉर्ट में एंगेजमेंट टीम को इंपॉर्टेंट तौर पे मैनेज करता है, ये इसका ट्रिक हो गई। चलो, तुमको कब कब प्लानिंग में चेंज करना पड़ेगा। ऑडिट प्लान तुमने एक बार बना लिया, क्या तुमको लगता है वो ऑडिट प्लान पूरी ऑडिट पर चलता रहेगा? पॉसिबल ही नहीं है। तुमने जैसे ऑडिट प्लान बनाया तो वो एक बार का ऑडिट प्लान बन गया, मैंने बोला तो कंटिन्यूअस प्रोसेस है, तुमको बार बार बीच बीच के अंदर ऑडिट प्लान को बदलना पड़ेगा। अब कब कब बदलोगे तुम ऑडिट प्लान को? मतलब तुम एक ऑडिट कर रहे हो तो बाद में तुमको पता पड़ रहा है कि यार पहले मैंने सोचा था फ्रॉड कम होगा, फ्रॉड तो एक निकल गया, गलती से एक फ्रॉड निकला, तुमको लगा मैं तो ऑडिट प्लान गलत था, मैंने तो पहले कैजुअली बनाया था ऑडिट प्लान किया नहीं फ्रॉड नहीं होगा तो इस हिसाब से ऑडिट प्लान बनाया, मेरे को ऑडिट प्लान बदलना पड़ेगा। मुझे लग रहा है कि पहले मैंने यहाँ पे तीन जनों को यहाँ पे एलोकेट करा था कि यहाँ पे तीन जने रिक्वायरमेंट हो गए यहाँ पे स्टाफ की इस जगह फ्रॉड निकालने की, बाद में पता पड़ा यार तो बहुत कॉम्प्लेक्स एरिया है तो यहाँ पे मुझे ज्यादा जने चाहिए होंगे, ठीक है, तो ये चीजें करूंगा तो मैं मेरे को बाद में मेरे को ऑडिट प्लान को चेंज करना पड़ेगा। कंटिन्यूअसली ऑडिट प्लान को चेंज करता जाऊंगा। जैसे जैसे ऑडिट कर रहा हूँ मुझे लग रहा है कि नहीं अब ऑडिट प्लान को थोड़ा चेंज करने की जरूरत है, तो वैसे वैसे मुझे चेंज करना पड़ेगा। ऑडिट प्लान बिल्कुल एक स्ट्रिक्ट नहीं होता कि ये बना लिया अब यही फॉलो करना है। आपको लग रहा है सिचुएशन थोड़ी बदल रही है तो अपने आप को खुद को बदलना पड़ेगा भाई, परिवर्तन ही संसार का नियम है, सीधी बात है। ठीक है, तो अब ऑडिट प्लान आप कैसे कैसे चेंज करोगे, मतलब कैसे क्या क्या फैक्टर है जो आपके ऑडिट प्लान को चेंज कराएंगे। भाई समझो, एक कोई बंदा एक्सपीरियंस बंदा होता है ना, वो सब कुछ संभाल लेता है, तुमको कुछ करने की जरूरत नहीं है। जो एक्सपीरियंस बंदा है ना वो सब कुछ संभाल लेगा, तुमको कुछ करने की जरूरत नहीं है। जो भी तुम्हारी एक्सपीरियंस बंदा है उसको पता है, जो 10 साल से इस क्लाइंट के ऑडिट कर रहा है तो उसको पता है कि यहाँ पे ये ये गलती आएगी, यहाँ पे वो वो चीज आएगी, तो मैं मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से बता सकता हूँ। मुझे कहीं पे एक चीज नजर देखी, मेरे को एक नजर से पता पड़ गया कि यहाँ पे कोई गड़बड़ है, अपना ऑडिट प्लान चेंज करना पड़ेगा। मैंने एक नजर से देखी, मुझे पता पड़ गया कि यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ है, ऑडिट प्लान चेंज करना पड़ेगा। ये मेरा एक्सपीरियंस बोल रहा है, ये मेरा एक्सपीरियंस बोल रहा है, मतलब तजुर्बा बोलता है, तजुर्बा बोल रहा है। तो उस हिसाब से, तजुर्बे के हिसाब से, एक्सपीरियंस के हिसाब से ऑडिट प्लान चेंज करना पड़ेगा। या फिर अगर साइज एंड कॉम्प्लेक्सिटी, मैंने बोला था ना कि पहले मुझे लग रहा था एरिया कम कॉम्प्लेक्स है, पर बाद में मुझे पड़ा बहुत भारी कॉम्प्लेक्स एरिया है ये, तो उस हिसाब से चेंज करना पड़ेगा। या फिर कोई सर्कमस्टेंसेस बदल गई, कोई नया इवेंट बदल गया, कोई सर्कमस्टेंसेस बदल गई, तो उसलिए भी मुझे चेंज करना पड़ेगा। पहले मतलब था कि पहले जो एम्प्लॉय था, पहले मुझे लगता था कि ये एम्प्लॉय तो बहुत सीधा साधा है, सब कुछ सही है, पर पता पड़ा उस एम्प्लॉय का तो ट्रांसफर हो गया, अब दूसरा एम्प्लॉय आ गया इस साल कंपनी के अंदर, और वो एम्प्लॉय तो भाई बहुत एक नंबर का गंदा आदमी है, गंदा, निहायत ही गंदा आदमी है, वो तो हर जगह फ्रॉड ही फ्रॉड करेगा, मैनिपुलेशन करेगा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में पैसा वैसा चुरा लेगा। तो यहाँ पे मुझे सिचुएशन बदल गई, कोई एक सर्कमस्टेंसेस बदल गया, कोई नया इवेंट सामने आया, हो सकता है मुझे पता पड़ा है कंपनी के ऊपर किसी ने केस फाइल कर दिया। जब मैंने ऑडिट शुरू करी थी तब केस फाइल नहीं हो रहा था, अब किसी कस्टमर ने कोई उस पर भारी वाला केस फाइल कर दिया, तो अब एक नया इवेंट उभर के आ गया, सर्कमस्टेंसेस चेंज हो गई थी, या कोई नया इवेंट उभर के आ गया, या फिर मुझे कोई नया ऑडिट एविडेंसेस मिला। मैंने बोला था पहले मुझे फ्रॉड नहीं लग रहा था, पर एक फ्रॉड मिला, कोई ऐसा एक एविडेंस मिल गया फ्रॉड का, तो उससे मुझे लग रहा है कि नहीं अब तो और भी फ्रॉड होंगे, ऑडिट प्लान को बदलो। तो अब ये चीजों से मैं ऑडिट प्लान बदल पाऊंगा। ठीक है, अब मेरा, मैंने जो बोला ना कहानी, अगर तुमने सही से सुनी है तो ये ऑटोमेटिक याद हो चुका होगा। मैंने बोला था एक नजर से मेरा एक्सपीरियंस देख के मैं बता दूंगा कि यहाँ पे फ्रॉड है नहीं है, मेरा एक्सपीरियंस देख के, मेरी पास्ट एक्सपीरियंस और एक्सपर्टाइज देख के मैं एक नजर से बता दूंगा। मैंने तुमको बोला था कि क्लाइंट बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, दो जनों की जगह तीन जनों की यहाँ पे जरूरत पड़ेगी, तो साइज कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ऑडिट यहाँ पे फोर पॉइंट भी मैच हो गया। मैंने बोला था अब जितने भी सर्कमस्टेंसेस चेंज होंगे उस हिसाब से मुझे चेंज करना पड़ेगा। सर्कमस्टेंस मतलब अनएक्सपेक्टेड इवेंट आ गया, कोई अनएक्सपेक्टेड इवेंट, किसी क्लाइंट ने उसके, किसी कस्टमर या किसी ने उसके ऊपर केस फाइल कर दिया, कोई भी कंडीशन चेंज हो गई, मैंने बोला था लॉ एंड रेगुलेशन चेंज हो गया, या फिर कोई उसका कंपनी का पर्सनल था वो चेंज हो गया, या फिर पहले मुझे एक फ्रॉड, अब मुझे एक फ्रॉड मिला, कोई एक ऑडिट एविडेंस, कोई एक न्यू ऑडिट एविडेंसेस मिला जहाँ पे मुझे लगा कि अब ये एक फ्रॉड मिल गया तो और भी फ्रॉड होंगे, ठीक है, तो न्यू ऑडिट एविडेंसेस, तो ये सब हो गया, तो मुझे अपना ऑडिट प्लान बदलना पड़ेगा। ठीक है, Documenting and audit plan, document करना पड़ेगा आपको ऑडिट प्लान को, जो आप मैंने ऐसे टू थर्टी में पढ़ा होगा। ऑडिट प्लान हो, ऑडिट स्ट्रेटेजी हो, ऑडिट प्रोग्राम हो या कुछ भी चीजें हो, सबको आपको डॉक्यूमेंटेशन करना कंपलसरी है। डॉक्यूमेंटेशन तो कंपलसरी होता है ना आपका ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन। तो, तो अब आपको क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन करना है, आपको ऑडिट प्लान भी डॉक्यूमेंट करना है, ऑडिट स्ट्रेटेजी भी डॉक्यूमेंट करनी है। समझो ऑडिट प्लान भी डॉक्यूमेंट करना है, ऑडिट स्ट्रेटेजी भी डॉक्यूमेंट करनी है, और इन दोनों में कोई चेंजेस हुए तो वो भी डॉक्यूमेंट करना है। ऑडिट प्लान, ऑडिट स्ट्रेटेजी और इन दोनों में कोई चेंजेस हुए तो वो भी डॉक्यूमेंट करना है। तो ऑडिट स्ट्रेटेजी डॉक्यूमेंट करनी है आपको, एक तो ऑडिट स्ट्रेटेजी डॉक्यूमेंट करनी है, ऑडिट प्लान डॉक्यूमेंट करना है, इन दोनों में कोई चेंजेस हो तो डॉक्यूमेंट करना है। तो अब आपको ऑडिट स्ट्रेटेजी के अंदर क्या क्या डॉक्यूमेंट करना है, ऑडिट स्ट्रेटेजी में आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट करना है। ऑडिट स्ट्रेटेजी में मुझे डिसीजन, की डिसीजन डॉक्यूमेंट करना है। मैंने ऑडिट स्ट्रेटेजी बताई थी ना, एक ओवरव्यू बनाते हैं अपन, ओवरव्यू बनाते हैं, माइंड माइंड में बनाते हैं कि ऐसे ऐसे ऑडिट करूंगा, ऐसे ऐसे नॉर्मल डिसीजन जो मैंने ले लिए, तो नॉर्मल जो मैंने डिसीजन लिए थे ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाते वक्त, तो वो नॉर्मल मेमोरेंडम एक उसका बना के तुम उसको नोट कर लो, उसका एक मतलब रिकॉर्डिंग कर लो, डॉक्यूमेंटेशन कर लो कि ये ये की डिसीजंस लिए थे मैंने ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाते हुए कि अब ये ऐसे ऐसे अपन ऑडिट करेंगे, जो जो मैंने डिसीजन लिए थे, ठीक है। अब तुम यहाँ पे ऑडिट प्लान के अंदर क्या डॉक्यूमेंट करोगे, ऑडिट प्लान के अंदर मैं मेरे प्लान बनाऊंगा, जो मेरे को ऑडिट कैसे करनी है, मैंने पहले बताया था ऑडिट कैसे करनी है। एंड ऑडिट प्लान के अंदर होता है ना nature, timing, extent of RAP और FAP, risk assessment procedure and further audit procedure. तो मेरे को चेक करना है नेचर, टाइमिंग, एक्सटेंट डॉक्यूमेंट करना है ऑडिट प्लान के अंदर, nature, timing, extent of risk assessment procedure and further audit procedure. तो मेरे को ये डॉक्यूमेंट करना पड़ेगा कि मैं कौन कौन सी प्रोसीजर लगाऊंगा, रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर में कैसे लगाऊंगा, फर्दर ऑडिट प्रोसीजर में कैसे लगाऊंगा। तो NT of RAP and NT of FAP मैं ऐसे डॉक्यूमेंट करूंगा, एनटी ऑफ रैप फैप में डॉक्यूमेंट करूंगा, एनटी ऑफ रैप फैप में डॉक्यूमेंट करूंगा। अब तुम चेंज के अंदर क्या डॉक्यूमेंट करोगे, एक तो स्ट्रेटेजी के अंदर तो तुमने की डिसीजन नोट, नोट कर लिए, और प्लानिंग के अंदर तुमने एनटी ऑफ रैप फैप नोट कर लिया। अब चेंज हुआ किसी में भी, तो चेंज के अंदर तुम क्या नोट करोगे, तुम चेंज के अंदर नोट करोगे कि ऐसी क्या मजबूरी थी जिस वजह से इनको चेंज करना पड़ा, ऐसी क्या कंडीशन थी जिस वजह से इनको स्ट्रेटेजी या प्लान बदलना पड़ा, और उसके बाद वो बदला तो बदला, तो उसके बाद उन्होंने क्या नया नेचर, टाइमिंग और एक्सटेंट वो फॉलो करने वाले हैं, अब क्या नई ऑडिट प्रोसीजर वो फॉलो करने वाले हैं, अब क्या नई ऑडिट प्रोसीजर वो फॉलो करने वाले हैं, ठीक है। अब आओ नेक्स्ट क्वेश्चन, तुम क्या क्या फैक्टर ध्यान में रखोगे प्लान बनाते वक्त। एक ऊपर क्वेश्चन था क्या क्या फैक्टर ध्यान रखोगे ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाते वक्त, ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाते वक्त क्या क्या फैक्टर ध्यान में रखोगे, सीईओ रामप्रसाद। अब तुम प्लान बनाते वक्त क्या क्या फैक्टर ध्यान रखोगे, प्लान बनाते वक्त क्या क्या फैक्टर ध्यान रखने वाले हो भाई तुम। तुमको अगर किसी कंपनी की ऑडिट करने जा रहे हो तो सबसे पहले वहां पे तुमको क्या करोगे, सबसे पहले मैं कंपनी को देखूंगा इंगेजमेंट लेटर कि इस इंगेजमेंट लेटर पे उन्होंने मुझे क्या दिया है। इन्होंने मुझे बोला स्टैट्यूटरी ऑडिट करनी है या इंटरनल ऑडिट करनी है, मेरे ऑडिट का क्या स्कोप है पूरा, मैं वो पूरा का पूरा टर्म्स इंगेजमेंट लेटर का पढ़ूंगा ध्यान से, वो उसके हिसाब से मैं प्लानिंग करूंगा मेरी ऑडिट की, सीधी बात है ना, उसके हिसाब से करूंगा। मैं ये भी देखूंगा कि क्या क्या लॉज एंड रेगुलेशन इस कंपनी के ऊपर लगते हैं। नॉर्मल बात है ना यार, तुम बहुत नॉर्मल सोचना ये चीज में। समझो एक और चीज, या यहाँ पे पंद्रह पॉइंट गिवन है, पंद्रह पॉइंट पूरे के पूरे याद नहीं करने, पढ़ सारे लो पंद्रह के पंद्रह, क्योंकि एमसीक्यू आ जाए किसी से तो हो जाएगा, पर याद कितने करने, पाँच छह, क्योंकि मैक्सिमम पाँच छह मार्क्स का ही क्वेश्चन आता है और एक पॉइंट का एक मार्क्स होता है, तो पाँच छह पॉइंट याद करने। तो मैं जो समझा रहा हूँ उसी को तुम याद अपने आप हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट चेक करूंगा। उन्होंने मेरे को ऑडिट में अपॉइंट करा तो वो टर्म ऑफ एंगेजमेंट उन्होंने मुझे दिया होगा, वो पढ़ूंगा कि मेरे इस टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट में क्या क्या लिखा है। मैं देखूंगा कंपनी के लॉ एंड रेगुलेशन क्या है, उस हिसाब से ऑडिट प्लान बनाऊंगा ना भाई। कंपनी के ऊपर हो सकता है मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट भी लग रहा हो, कंपनी के ऊपर एलओडीआर भी लग रहा हो, बहुत सारे एक्ट लग रहे हैं, उस हिसाब से ऑडिट का प्रोसीजर बनाऊंगा मैं। एलओडीआर लग रहे हैं तो एलओडीआर की अलग प्रोसीजर होगी चेक करने के लिए, पाबला की अलग प्रोसीजर होगी चेक करने के लिए, तो सबके मैं प्रोसीजर बनाऊंगा, तो उस हिसाब से मैं प्लानिंग करूंगा, ठीक है अपना। फिर उसके बाद जब मैंने ये सब पढ़ लिया तो उसको मैं देखूंगा, मैं अकाउंटिंग रिलेटेड चीज देखूंगा कि इसके ऊपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कैसे लगते हैं, ऑडिट प्रोनाउंसमेंट क्या क्या लगते हैं, वो सारी चीजें मैं देखूंगा। फिर मैं उसके वो वो एरिया देखूंगा, रिस्क एरिया देखूंगा जहां पे वो वो एरिया देखूंगा जहां पे significant high risk and fraud की चांसेस है, वो वो सिग्निफिकेंट एरिया देखूंगा जहां पे फ्रॉड एंड रिस्क की हाई चांसेस है। अगर मुझे कोई वो एरिया मिल गया जहां पे फ्रॉड एंड रिस्क की हाई चांसेस है, अगर मुझे वो एरिया मिल गया जहां फ्रॉड एंड रिस्क की हाई चांसेस है, तो मैं मेरी मटेरियलिटी भी रिवाइज करूंगा, मैं मेरी मटेरियलिटी रिवाइज कर, रिवाइज करूंगा और इंटरनल कंट्रोल पे कम रिलाई करूंगा। अब कंपनी के इंटरनल कंट्रोल पे कम रिलाई करूंगा और उनको उन सारे रिस्क वगैरह को मैं मिटिगेट करने के लिए मैं मेरे स्टाफ को बढ़ा दूंगा, स्टाफ को बोलूंगा कि भाई अब तुम ज़्यादा स्टाफ आ जाओ, मैं अदर ऑडिटर की मदद लूंगा, इंटरनल ऑडिटर की मदद लूंगा, एक्सपर्ट्स की मदद लूंगा, बहुत सारे जनों की मदद लूंगा कि भाई यहाँ पे तो फ्रॉड रिस्क है, तुम सब आके इस ऑडिट को संभालो, ठीक है। तो चलो, अब जो मैंने बोला उसको तुमने अच्छे से सुना है ना, तो दिमाग में माइंड मैप सेट हो गया, अब तुमको याद हो गया होगा। समझो, सबसे मैं देखूंगा कि टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट क्या है। सबसे पहले आते ही मैं टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट देखी, उसके बाद मैं देखूंगा कंपनी पे कौन कौन से लॉ एंड रेगुलेशन लग रहे हैं, एलओडीआर लग रहा है क्या इसके ऊपर, इसके ऊपर पामला लग रहा है क्या, ये सब चीजें मैं देखूंगा। फिर उसके बाद मैं देखूंगा कि यहाँ पे एस और एस ए कैसे फॉलो करी कंपनी के, क्या क्या अकाउंटिंग पॉलिसी है, क्या क्या अकाउंटिंग और ऑडिटिंग प्रोनाउंसमेंट है, क्या क्या अडॉप्ट करके मतलब कंपनी ने अकाउंटिंग पॉलिसीज, कोई भी चेंजेस हुए क्या अकाउंटिंग और प्रोनाउंसमेंट के अंदर। फिर मैं देखूंगा कि कौन कौन से हाई रिस्क एरिया है वो वाले, तो वो वो सिग्निफिकेंट ऑडिट एरिया जिसपे स्पेशल अटेंशन चाहिए क्योंकि वहाँ पे मटेरियल एरर एंड फ्रॉड हो सकता है, वो वो एरिया मैं ध्यान से देखूंगा, उस हिसाब से मैं प्लानिंग बनाऊंगा। फिर उसके बाद मैं देखूंगा अगर मुझे ये वाले एरिया मिल गए हाई रिस्क फ्रॉड वाले, तो मैं मटेरियलिटी रिवाइज करूंगा और उसके इंटरनल कंट्रोल पे कम रिलाई करूंगा, उसके इंटरनल कंट्रोल पे कम रिलाई करूंगा। एंड फिर अगर मुझे जब ये इतनी सारी रिस्क मिली गई तो मैं सबकी मदद लेनी पड़ेगी, अब मुझे ऑडिट एविडेंसेस इकट्ठा करना पड़ेगा, मेरे खुद के स्टाफ की मदद लेके, इंटरनल ऑडिटर की मदद लेके, अदर ऑडिटर की मदद लेके, जॉइंट ऑडिटर की मदद लेके, ठीक है ना। तो ये सब लेके मुझे अपना ऑडिट प्लान, ये सब ध्यान में रखते हुए मुझे मेरा ऑडिट प्लान बनाना पड़ेगा। समझ गए? चलो ये भी हो गया। अब explain planning activities, explain planning activity. Planning activities क्या होती है? प्लानिंग एक्टिविटीज दोनों होती है। ऑडिट प्लान जो होता है ना, वो ऑडिट प्लान भी प्लानिंग एक्टिविटी होती है और ऑडिट प्लान प्लान जो होता है वो भी होती है। ऑडिट स्ट्रेटेजी जो होती है ना, ऑडिट स्ट्रेटेजी भी Audit Planning एक्टिविटीज में आता है। तो तुमको जो मैंने फैक्टर्स ऊपर पढ़ाए थे ना, वो फैक्टर्स वो दोनों के एक्सप्लेन कर देना। ऑडिट स्ट्रेटेजी के फैक्टर्स थे ना वो, explain the factor for strategy audit strategy, याद हो ही गया होगा, सीईओ राम प्रसाद। और एक और एक वो भी था ना तुम्हारा, एक और मिनिमोनिक कौन सा दिया था जो कंटी planning is a continuous process, continuously कौन सोचता है, मेल। कंटिन्यूसली कौन सोचता है? Mail O, mail O. Development of audit plan की भी फैक्टर बता देना जो ऊपर अभी अपन ने पढ़े थे। Audit प्रोग्राम, ऑडिट प्रोग्राम जो मैंने तुमको समझाया था वही पूरे स्टेप और प्रोसेसर एक एक चीज को चेक करने के लिए, फिक्स को चेक करने के लिए मेरे पास क्या क्या स्टेप्स एंड प्रोसीजर है वो पूरा का पूरा ऑडिट प्रोग्राम होगा। Prepare to allocate the work to team member which may include the list of audit procedure and instruction to be followed by the member. एक एक चीज का ऑडिट प्रोसीजर वहां पे लिखा होगा कि इस बंदे को ये ये ऐसी ऐसी चीजें चेक करनी है, ठीक है। लेस इंपॉर्टेंट है पर चलो एक बार बताता हूँ कौन कौन से मैटर है जो तुमको ऑडिट प्रोग्राम फॉर्मुलेट करने में ध्यान देते हैं। मैंने बताया था फैक्टर कौन कौन से फैक्टर है जो ऑडिट प्लान बनाते हुए ध्यान में रखने हैं, ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाते हुए ध्यान में रखने हैं। वैसे कौन कौन से फैक्टर तुमको ऑडिट प्रोग्राम बनाते हुए ध्यान में रखते हैं। ऑडिट प्रोग्राम तुमको बनाते हुए देखना है कि सामने वाले क्लाइंट का कैसा नेचर ऑफ बिजनेस है। क्लाइंट के ऑफिस में जाओ, वहाँ पे उसके बारे में पता करो कि क्लाइंट कौन कौन से इन्फॉर्मेशन सिस्टम यूज लेता है, क्लाइंट की अकाउंटिंग पॉलिसी कौन सी है, कौन कौन सी बुक्स ध्यान में रखता है। तो क्लाइंट के बारे में पूरा समझो नेचर ऑफ बिजनेस। उस हिसाब से जो तुमने प्लान बनाया था, तुमने पहले प्लान बना चुके हो, उस प्लान के हिसाब से तुम ऑडिट प्रोग्राम बनाओ। जो तुम प्लान तो पहले बना चुके हो उस प्लान के हिसाब से ऑडिट प्रोग्राम बनाओ। क्लाइंट को इंटरनल कंट्रोल कैसे है, क्लाइंट के अकाउंटिंग प्रोसेस कैसे है वो भी तुम चेक करो। क्लाइंट की ऑर्गेनाइजेशन एंड स्ट्रक्चर कैसा है वो भी चेक करो। उस हिसाब से ऑडिट प्रोग्राम बनाओ। मतलब तुम्हारा ये सब चीज़ पता करके क्लाइंट का इन्फॉर्मेशन सिस्टम कैसा है, क्लाइंट की क्लाइंट के बारे में मतलब सॉरी इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करो कि क्लाइंट की हिस्ट्री कैसी है बिजनेस की, क्लाइंट के प्रमोटर कैसे है, क्लाइंट के प्रमोटर जुआ हुआ तो नहीं खेलते ना, उस हिसाब से ऑडिट बनाओ भाई की ये तो दिवालिया कंपनी कभी भी डूब जाएगी ऐसी कंपनी हुई तो। क्लाइंट की हिस्ट्री वगैरह कैसी है, चीज़ें कैसी है, क्लाइंट की अकाउंटिंग एंड मैनेजमेंट पॉलिसीज कैसी, नॉर्मल चीज़ है, कम इंपॉर्टेंट था इसलिए ऊपर से उड़ा दिया। हाँ ये मुझे फिर भी इंपॉर्टेंट लगता है, क्वेश्चन तो आज तक आया नहीं पर मेरी तहे दिल से इच्छा है इसे इस पर क्वेश्चन पूछे, मुझे इंपॉर्टेंट लगता है ये। एक था कि ऑडिट प्लान आप कब कब रिवाइज करोगे, याद करो ऑडिट प्लान आप कब कब रिवाइज कर रहे थे मेरे साथ, याद करो ऑडिट प्लान रिवाइज कर रहे थे। एक आंख से देख के मैंने बता दिया था यहाँ पे कुछ तो गलती है क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस बोल रहा था, एक्सपीरियंस के बेसिस पे मैंने देख के बता दिया था यहाँ पे कॉम्प्लेक्सिटी ज्यादा है तो कॉम्प्लेक्सिटी ज्यादा है तो दो की जगह तीन नंबर की जरूरत होगी। एक और चेंजेस इन सर्कमस्टेंसेस हुए थे कि नए चेंजेस इन सर्कमस्टेंसेस हुए थे या कोई नया इवेंट हुआ था। नया इवेंट क्या हुआ था, किसी बंदे ने उसके ऊपर केस फाइल कर दिया था, या फिर क्या सर्कमस्टेंसेस चेंज हुए थे कि किसी बंदे ने सॉरी बंदा वहां से जो पहले का जो टीम मेंबर था ऑडिटर ऑडिटी का, वो टीम मेंबर बदल के दूसरा नया एम्प्लॉय आ गया। ये सब तुमको मैं पहले ही बता चुका हूँ, उनको नया ऑडिट एविडेंसेस मिला जिससे मुझे फ्रॉड मिले, ठीक है। तो ये थे ऑडिट प्लान चेंज कब कब करना है वो वाले फैक्टर। अब यहाँ पे है ऑडिट प्रोग्राम कब कब चेंज करना है, सेम चीज। एक तो एक्सपीरियंस तो भाई हर जगह काम आएगा, एक तिरछी नजर से देख के मैं बता दूंगा अब यहाँ पे इसको चेंज करने की जरूरत है तो वो हो गया। अब इंपॉर्टेंट चेंजेस इन, अब ये भी चलो छोड़ो, ये तो हटाओ, एक एक्सपीरियंस गेन करके और एक ये मेन चीज किस किस सर्कमस्टेंसेस में आपको ऑडिट प्रोग्राम चेंज करना पड़ेगा।
अगर आपने ऑडिट प्रोग्राम बनाया था कि इस बंदे का 50 लाख का टर्नओवर है और अब वो ही तुमको पता पड़ रहा है भाई बंदे का 50 करोड़ का टर्नओवर है, हिल गए ना तुम तो, हिल गए, पूरी ऑडिट प्रोसीजर, ऑडिट प्रोग्राम सब कुछ हिल गया। तो ऑडिट प्रोग्राम पूरा रिवाइज करना पड़ेगा भाई। 50 लाख में वो चेकिंग नहीं थी जो 50 करोड़ में मुझे करनी पड़ेगी, पूरा का पूरा प्रोग्राम बदल गया उन्होंने। यही चीज ऑडिट का या तो टर्नओवर बदल गया या फिर तुमको पता पड़ा उसके डेटर 1 लाख की जगह 50 करोड़ के डेटर है, तो पूरी की पूरी स्टडी प्रोग्राम बदल गया। टर्नओवर ज्यादा है या फिर उसके डेटर ज्यादा है या स्टॉक ज्यादा है, टर्नओवर ज्यादा है, डेटर ज्यादा है, स्टॉक ज्यादा है, फिक्स असेट ज्यादा है, फिक्स असेट ज्यादा है। वैसे तो फिक्स असेट का इसके अंदर पॉइंट है कि फिक्स असेट का कोई मिस अप्रोप्रिएशन हो रहा है, पर मैं फिर भी याद कराने के लिए बता रहा हूँ तुमको। फाइनेंशियल स्टेटमेंट के क्या क्या आइटम होते हैं। टर्नओवर ज्यादा हो गया भाई इसका, डेटर ज्यादा हो गया, इन्वेंट्री ज्यादा हो गई, टर्न मेरे साथ साथ सोचो, डेटर ज्यादा हो गया, इन्वेंट्री ज्यादा हो गई, टर्नओवर ज्यादा हो गया, या फिर फिक्स असेट, फिक्स असेट का मिस अप्रोप्रिएशन, ठीक है ना, और या फिर इंटरनल कंट्रोल उसके कम रिलायबल निकले, इंटरनल कंट्रोल कम रिलायबल निकले। अगर ऐसा कुछ हो गया तो मुझे प्रोग्राम बदलना पड़ेगा। Volume of turnover subsequently increase हो गया सब्सटेंशियली, इंटरनल कंट्रोल इफेक्टिव इतना नहीं रहा, वो इंक्रीज हो गया बुक डेट एंड स्टॉक के अंदर, असेट मिस अप्रोप्रिएटेड, ठीक है। तो turnover, book debt and stock and यहाँ पे असेट, फिर एक लास्ट वाला इंटरनल कंट्रोल, ये इस वजह से मुझे ऑडिट प्रोग्राम बदलना पड़ेगा। हाँ, क्या ऐसे का क्वेश्चन यूं याद हो जाएगा तो दो सेकंड में याद करा दूंगा तुमको। मूवी थिएटर की तुम ऑडिट करने जा रहे हो तो तुम अब प्रोग्राम बनाओ, कैसे प्रोग्राम बनाओगे? मूवी थिएटर होता है ना, टीवी भी देखने जाते हो तो टीवी भी देखने जाते हो तो तुमको पता है वहाँ पे कैफे शॉप और पब वब भी होते हैं, मतलब कैफे वगैरह वहाँ पे अंदर होता है, पॉपकॉर्न की स्टॉल होती है, डोमिनोज वगैरह की स्टॉल होती है, छोटी मोटी जो भी होता है वहाँ पे, कैफे वगैरह भी होता है वहाँ पे मूवी थिएटर के अंदर। वो मूवी थिएटर का पेटीएम से बुकिंग भी होती है, ऑनलाइन पेटीएम से बुकिंग भी होती है और ऑफलाइन बुकिंग भी होती है, काउंटर पे भी होती है, ऑनलाइन बुकिंग भी होती है, ठीक है, तो दोनों होती है। एक एडवर्टाइजमेंट की बुकिंग भी होती है कि वहाँ पे जो अपनी नई नई मूवीज आने वाली होती है या ऐसा कुछ आने वाला होता है तो वहाँ पे लोग बाग एडवर्टाइजमेंट भी लगवा देते हैं, एडवर्टाइजमेंट भी लगाते हैं ना वहाँ पे मूवीज के अंदर, एडवर्टाइजमेंट भी देते हैं लोग बाग, तो वो एडवर्टाइजमेंट की कमाई भी होती है, इससे भी कमाई हो रही है, इससे भी कमाई हो रही है। व्हीकल पार्किंग से भी कमाई होती है, तुम नीचे गाड़ी जब पार्क करते हो उनकी पार्किंग एरिया में तो उसके भी उनको रुपये मिलते हैं। तो अब उसका ऑडिट प्रोग्राम बनाओ, बस कुछ ही नहीं। ये ऊपर के दो पॉइंट याद कर लो, बाकी मैं यूं याद करा दूंगा कि भाई तुम किसी भी चीज की ऑडिट करने जा रहे हो तो एक ऑडिट प्रोग्राम में पहले ये तो देखो कि तुम मेमोरेंडम और मेमोरेंडम और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन तो चेक करो कि इसका असली में ऑब्जेक्ट क्लोज कैसे है। तो नॉर्मल चेक तो करूंगा ना कि भाई कंपनी फॉर्म तो हुई थी गुटखा बेचने के लिए, तंबाकू बेचने के लिए, पर कंपनी चला रही है ऑडिट का थिएटर, तो ये इलीगल है ना भाई। कंपनी के मेमोरेंडम और आर्टिकल एसोसिएशन में जो लिखा है कंपनी वही कर सकती है। तो ऑब्जेक्ट क्लोज क्या है कंपनी का वो पढ़ो मेमोरेंडम और एसोसिएशन के हिसाब से, ये तुमने नॉर्मल पढ़ लिया, ठीक है। अब तुम आ जाओ point related to income, income के रिलेटेड पॉइंट मैंने यहाँ पे अलग बांट दिए और एक्सपेंस के रिलेटेड पॉइंट मैंने अलग बांट दिया, ऐसे नहीं बांटे थे, मैंने अलग अलग इनको बांटा याद करने के लिए। तो अब समझो जो काउंटर पे, मेरी तरफ देख के समझो तुम, अभी नीचे मत देखना, जो काउंटर पे जो पैसा मिल रहा है, काउंटर पे जो पैसा मिल रहा है तो वो इतना सारा कैश हो गया, तो उस कैश को कलेक्ट करने के लिए क्या इंटरनल कंट्रोल है, कैश को कलेक्ट करने के लिए इंटरनल कंट्रोल है, और टाइम टू टाइम बेसिस पे तुम उस कैश को बैंक में जमा तो कर रहे हो ना, टाइम टू टाइम बेसिस पे उस कैश को बैंक में जमा तो कर रहे हो ना, और तुम जो तुमने पास कैश आया था और जो तुमने बैंक में जमा कराया उसका रिकन्सिलेशन तो बना रहे हो ना। सेम ऑनलाइन बुकिंग के लिए तुम्हारे पास ऑनलाइन बुकिंग का क्या इंटरनल कंट्रोल है, ऑनलाइन बुकिंग का तुम पैसा कैसे हैंडल कर सकते हो, वो ऑनलाइन बुकिंग का तुमको इंटरनल कंट्रोल संभालना पड़ेगा पूरा का पूरा ऑनलाइन बुकिंग के लिए। अब सेम तुमको कैफे शॉप और पब की जो इनकम है उसका क्या इंटरनल कंट्रोल है, उसका क्या प्रोसेसर है, क्या सिस्टम है तुम्हारे इनकम को रिकॉर्ड करने का। सेम एडवर्टाइजमेंट इनकम को रिकॉर्ड करने के लिए तुम्हारे पास क्या प्रोसेसर है, कैसे कैसे इनकम लोगे, कैसे बैंक में डालोगे, क्या करोगे, उसका क्या प्रोसेसर है, पार्किंग को रिकॉर्ड करने के लिए क्या क्या करोगे। पॉइंट खत्म बस तुम्हारे यहाँ पे सारे income related point. Control system for collection of sale ticket, उसकी ऑनलाइन बुकिंग का क्या कंट्रोल है, सेल टिकट काउंटर वाले का क्या कॉम है, उसको तुम बैंक में जमा कराते हो ना, टाइमली टाइमली बैंक में जमा कराते हो ना, तो बैंक में जमा कराते हो तो उसका रिकन्सिलेशन बनाते होंगे। Same income from cafe shop वाला, पार्किंग व्हीकल वाला, एडवर्टाइजमेंट वाला, याद हो गया। अब एक्सपेंस रिलेटेड, भाई तुम कोई धंधा चला रहे हो तो एक्सपेंस भी तो होगा, क्या क्या एक्सपेंस हो सकता है भाई, तुम मूवी दिखा रहे हो तो मूवी दिखाने के तुमको राइट्स खरीदने पड़ते होंगे, तो वो डिस्ट्रीब्यूटर से तुमने राइट खरीदे उसका एक्सपेंस तुम वाउच करना पड़ेगा। सेम तुम सैलरी वगैरह दे रहे हो तो वो चीज़ें भी तुमको वाउच करनी पड़ेगी, सैलरी वगैरह करेक्ट दिए इनकरेक्ट तो नहीं दिए। सेम अगर तुम और कोई भी एक्सपेंडिचर इनकर कर रहे हो, लाइक बिल्डिंग का रिपेयर एंड मेंटेनेंस वगैरह, वो सारे चेक कर लो। Distributor to payment, salary payment, maintenance building और इंश्योरेंस प्रीमियम अगर तुमने दिया है कोई असेट के लिए तो वो सब चेक कर लो। याद हो गए? ईजी थे? हाँ थे, मैं बोल रहा हूँ थे, तुम मानो नहीं मानो। ओके, अब ऑडिट एग्जीक्यूशन, भाई तुमने प्लानिंग कर ली, प्रोग्राम बना लिया, स्ट्रेटेजी बना लिया, फाइनल भाई तुम सोचती रहोगे क्या, अब तुमने मान लिया सब कुछ बना लिया, अब जाओ तुम अपनी कॉलर को चौड़ी ऊंची कर कुरा के वहां पे पहुंच जाओ फिल्म इंडस्ट्री की, जहां तुम ऑडिट करना चाह रहे थे, चौड़ा करके पहुंच जाओ अपनी छाती को कि अब मैं ऑडिट करूंगा, अब मैं एग्जीक्यूट करूंगा। एग्जीक्यूट कैसे करूंगा? एग्जीक्यूट मैंने सारी प्लान अभी तो पेपर पे बना लिया, अब मैं मेरा फाइनल एक एग्जीक्यूशन प्लान बना लूंगा, फाइनल एक एग्जीक्यूशन प्लान बना लूंगा, यहाँ पे लिखा हुआ है की फेसेस में ऑडिट एग्जीक्यूशन प्लान बना लूंगा मेरी, audit execution sorry execution plan बना लूंगा मैं मेरी, risk and control evaluation, testing and reporting, यहाँ पे लिखी हुई है वो चीज़ें, वो यहाँ पे बस एक्सप्लेन करनी है तुमको, लिखी हुई तो यहाँ पे ही, ठीक है ना। तो मैं मेरी एक प्लानिंग बना लूंगा, चलो ये समझा देता हूँ प्लानिंग क्या होती है। सबसे फर्स्ट स्टेज होगी, मैं एक प्लानिंग बना लूंगा मैं मेरी प्लानिंग, नॉर्मल प्लानिंग जो मैंने तुमको बताया था, एक हर एक चीज़ की प्लानिंग बनाना कंपलसरी होती है। ऑडिटर एक प्लान बनाएगा ताकि उसका काम इफेक्टिव वे से कंप्लीट हो सके, ठीक है ना। एक प्लान क्या क्या बनाएगा, किस कितनी मेन पावर की रिक्वायरमेंट होगी, मुझे राधेश्याम, घनश्याम, रामश्याम, ये तीन चार जनों की रिक्वायरमेंट है मुझे, मैंने तुमको बताया था। ऑडिट टीम की क्वालिफिकेशन पांच जने अनक्वालिफाइड चाहिए होंगे, दो जने क्वालिफाइड चाहिए होंगे, ऐसा कुछ मैंने तुमको पहले एग्जाम्पल में दिया था, वो सेम चीज़ है जो एग्जाम्पल दिया था वो इसी के बेसिस पे दिए मैंने सारे तुमको कि याद हो जाए इसीलिए। फिर मेरे को रिस्क कंट्रोल इवैल्यूएशन करना पड़ेगा, मुझे देखना पड़ेगा, समझो अगर मैं किसी की ऑडिट करने जा रहा हूँ तो वहाँ पे बहुत सारे एरियाज होंगे, परचेज का एक एरिया अलग होगा, सेल्स का एक एरिया अलग होगा, और लॉज एंड रेगुलेशन का एक अलग एरिया होगा। तो मुझे सारे एरियाज के अंदर देखनी होगी कि वहाँ पे क्या क्या रिस्क हो सकती है। हर एरिया के अंदर मुझे सारे के सारे एरिया लिख लूंगा मैं। एक होता है रिस्क कंट्रोल मैट्रिक्स बनता है, अगर तुमने असली में कभी ऑडिट करी होगी तो रिस्क कंट्रोल मैट्रिक्स में मैट्रिक्स में तुम नहीं लिखते कि कौन कौन से एरिया है, कि पेमेंट परचेस के अंदर तुम वॉक थ्रू करके आते हो, तुम वहाँ पे लिखते हो कि ये परचेस के एरिया के अंदर पूरा प्रोसेसर ये है, इसके अंदर ये ये रिस्क हो सकती है, तुम वहाँ पे लिखते हो ना अगर तुम रिस्क कंट्रोल मैट्रिक्स बनाते हो तो, अगर कभी ऑडिट करी हो तो, तो मैं हर एक एरिया के अंदर लिख लूंगा कि यहाँ पे ये ये रिस्क होने की चांसेस है कि इनके प्रोसेसर तो ये है, इन्होंने जो जो प्रोसेसर बनाया है ना कि इनका प्रोसेसर ये है कि जब माल परचेज ऑर्डर ये बंदा रेस करेगा, ये बंदा क्वालिफाई ऑथराइज है, फिर जब माल आएगा तो ये बंदा उसको माल को एक अच्छे से संभाल के रखेगा, पेमेंट करेगा, वो ये बंदा ऑथराइज है चेक पे साइन करने के लिए, पूरा प्रोसेसर बना रखा है। पर हो सकता है कि कोई और साइन करके चले जाए, हो सकता है माल की सिक्योरिटी सही नहीं रख रखी हो तुमने इन्वेंट्री की, तो ये ये रिस्क है, हर एक जगह में एक रिस्क है, परचेज में ये ये रिस्क है, सेल में ये रिस्क है, तो उसको तुम लिस्ट डाउन कर लो। उसको क्या करो, लिस्ट डाउन कर लो, list of risk that must be reviewed, और उनके ऊपर कोई कंट्रोल एग्जिस्ट करते हैं क्या, रिस्क और उनके ऊपर कोई कंट्रोल एग्जिस्ट करते हैं क्या। अगर कंट्रोल एग्जिस्ट करते हैं तो उसको टेस्ट करो, उसको एक बार टेस्ट करो, नॉर्मल डमी मेथड से टेस्ट करो कि उनको रिस्क और जो कंट्रोल है उस कंट्रोल को इवेल्युएट करो कि वो कंट्रोल इफेक्टिव तो है ना, वो कंट्रोल इफेक्टिव तो है ना। फिर जब तुमने कंट्रोल को इवेल्युएट कर लिया, जो भी वो चाहे इफेक्टिव थे या नहीं थे, मतलब जो भी चीज़ थी उसकी रिपोर्टिंग कर दो, ऐसे सात सौ के अकॉर्डिंग रिपोर्टिंग कर दो, या फिर बता दो कि हाँ भाई कंट्रोल इफेक्टिव थे, या फिर बता दो कि कंट्रोल इफेक्टिव नहीं थे, तो मैं रिपोर्टिंग उस हिसाब से मैं रिपोर्ट कर दूंगा मेरी। बाद में कुछ अदर कंसिडरेशन भी देने, हटाओ, ठीक है ना, अदर कंसिडरेशन भी तुम चीज ध्यान में रख लेना। कुछ रेसिडुअल टॉपिक क्वेश्चन ये भी रटवाने हैं मुझे, चलो रटवा देते हैं यार। रेसिडुअल टॉपिक्स क्वेश्चन, अब एक क्वेश्चन है कि बंदा जो है ना, तुमको पता है कोई भी बंदा अगर कोई परचेस करा है किसी भी कंपनी के अंदर परचेस करनी होती है तो 99.99% केसेस के अंदर मुझे समझो कोई माल चाहिए, कोई रॉ मटेरियल चाहिए, उस रॉ मटेरियल को मैं डायरेक्ट परचेस कैसे करूंगा? मैं एक परचेस ऑर्डर खुद कंपनी पहले एक परचेस ऑर्डर क्रिएट करूंगा, परचेस ऑर्डर दूंगा परचेस डिपार्टमेंट को, जो मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट है ना, जो प्रोसेस कर रहा है रॉ मटेरियल से फिनिश बना रहा है, वो एक परचेस ऑर्डर बना के देगी परचेस डिपार्टमेंट को कि भाई मुझे इस रॉ मटेरियल की जरूरत है तो वो खरीद। तो उस परचेस ऑर्डर के थ्रू वो आगे कंपनी दूसरी कंपनी वो दूसरी कंपनी में माल का ऑर्डर देगा कि हाँ ये ये रॉ मटेरियल मुझे बाहर से खरीदना है, तो वो ऑर्डर दे देगा बाहर से, ठीक है। तो अब इस केस के अंदर क्या हो रहा है कि परचेज ऑर्डर के बिना ही परचेज हो रही है, परचेज जो हो रही है ना वो विदाउट परचेज ऑर्डर के बिना हो रही है। या फिर कुछ कुछ बार ऐसा हो रहा है कि माल पहले परचेज कर लिया उसके बाद परचेज ऑर्डर बना रहे, भाई गलत है ना, पहले परचेज ऑर्डर बनाओ उसके बाद माल खरीदो, परचेज ऑर्डर पहले बनेगा वो। तो अब कुछ परचेज ऑर्डर ऐसे हैं जो बाद में हो रहे हैं, एक्चुअल परचेज होने के बाद हो रहे हैं। और कुछ और ऐसी चीज भी है कि जब माल आ रहा है, अपने ऑर्डर समझो परचेज ऑर्डर में अपन ने लिखा था कि पांच एलईडी टीवी चाहिए, असली में जो टीवी आई ना वो तीन ही है, असली में तीन ही आई और अपन ने पेमेंट पूरा चार का कराया अपन ने, तो, तो अब कितना है, कोई भी रिकंसिलेशन नहीं है, जो असली में गुड्स रिसीव हुआ और जो मैंने गुड्स ऑर्डर करा था, गुड्स ऑर्डर चार का करा था, आई तीन ही है, तो उनके बीच में कोई रिकंसिलेशन नहीं बना रहा। तो इसकी क्या क्या गलतियां हो रही है इस कंपनी के अंदर, परचेज ऑर्डर के बिना परचेज हो रहा है और मैं उनका रिकंसिलेशन नहीं बना रहा। तो अब तुम बताओ कि जो सप्लायर है उसका अकाउंट बैलेंस कैसे चेक करोगे, सप्लायर का अकाउंट बैलेंस कैसे चेक करोगे कि अकाउंट बैलेंस जो बुक्स में रिफ्लेक्ट कर रहा है वो सही है, उसकी वैलिडिटी।
उसके लिए मेरे पास क्या ऑडिट प्रोसीजर होगा, ट्रिक बता देता हूँ तुमको। पहले क्या बता रहा हूँ, पहले ट्रिक। जितने भी सप्लायर है मेरे पास, जितने भी सप्लायर, उन सप्लायर की मैं लिस्ट नहीं ले लूंगा। पहले तो जाऊंगा वहाँ पे एज एन ऑडिटर, वहाँ पे जितने भी सप्लायर दूंगा कि भाई तुम मेरे को लिस्ट दे दो। नॉर्मल ऑडिट ऐसे करते हो ना कि सारे के सारे लिस्ट ले ली, अब उसमें से कुछ सैंपल में निकाल लूंगा, सैंपल सिलेक्शन में कर लूंगा कि इन इन बंदों से जो, जो परचेस करी है वो वो के मेरे को डॉक्यूमेंट दिखाओ। पहले क्या करा, पूरी की पूरी लिस्ट ले ली सप्लायर की, फिर उसमें मुझे लग रहा है कि यार इन इनको एक सैंपल बेसिस पे उन उन बंदों को मैंने निकाल लिया, उन सैंपल बंदों को मैंने बोला कि इन इन बंदों से जो मैंने परचेस करी है उसके सारे कॉरेस्पॉन्डेंस दिखाओ, उसके सारे कॉरेस्पॉन्डेंस दिखाओ कि इसके लिए मैंने परचेस ऑर्डर भी इशू करा था, इनवॉइस भी सामने वाले का आया है और मैंने रिकन्सिलेशन भी बनाया। तो मैंने क्या करा, सैंपल निकाल लिए, पूरी लिस्ट लेके कुछ सैंपल परचेज मैंने निकाल लिए। फिर उसके बाद अगर मेरे को कोई गलती निकली उस सैंपल बेसिस पे कि मेरे को पता पड़ा कि इसका कॉरेस्पॉन्डेंस तो है ही नहीं, इसका परचेस ऑर्डर मैंने रेज ही नहीं करा था, तो मैं जाऊंगा परचेस ऑर्डर के पास, परचेस ऑफिसर के पास, उसके पास जाऊंगा कि भाई अब तू बता इसका परचेस, परचेस ऑफर ऑर्डर किधर है, तू बता भाई तूने गलती करी है, ठीक है। तो अब मैं उसके बाद बताया, नॉर्मल रियल लाइफ सिचुएशन है, अब मैंने नॉर्मल बताया उसको, अगर उसका जो भी रिप्लाई था सेटिस्फैक्ट्री हो अनसेटिस्फैक्ट्री हो, वो मैं जाके फाइनली क्लाइंट को बता दूंगा, मतलब जो मेन मैनेजमेंट अथॉरिटी थी जिन्होंने मुझे अपॉइंट करा, अब मैं उसको जाके उस क्लाइंट को बता दूंगा कि भाई तुम्हारी कंपनी में ये ये गड़बड़ चल रही है, ये ये सही है, ये ये चीज़ें है, ठीक है। तो अब देखो, सबसे मैंने वेंडर की लिस्ट ले लूंगा, उस लिस्ट से मैं कुछ सेलेक्ट कर लूंगा परचेज के सैंपल, उसके कॉरेस्पॉन्डेंस वगैरह देखूंगा, फिर अगर कोई गलती निकली तो परचेज ऑफिसर से डील करूंगा और फाइनली जिसने मुझे अपॉइंट करा था क्लाइंट को वो मैं बता दूंगा। ये हो गई क्वेश्चन खत्म। मैं वेंडर की लिस्टिंग लूंगा अलॉन्ग विद एजिंग डिटेल। अगर मैं यहाँ पे ऐसी, मतलब अब मैं समझा रहा हूँ तुमको, अगर मैं कुछ केसेस ऐसे भी देखूंगा कि हो सकता है वेंडर ने बोला था कि एक महीने के अंदर तुम मुझे कभी भी पेमेंट कर सकते हो, मैं दयावान निकला, मैं तो उनको एक महीने का टाइम पीरियड दिया था तो भी मैं तीन दिन के अंदर उसको पेमेंट कर रहा हूँ। भाई एक्सेप्शन क्यों, सामने वाला बंदा है बोल रहा है एक महीने बात करना, तो तुम तीन दिन में पेमेंट क्यों कर रहे हो? हो सकता है कि सामने वाला बंदा जो पेमेंट ऑफिसर है, जो बंदा पेमेंट डिसबर्स करता है, उसका जान पहचान वाला रिलेटिव हो, तो वो रिलेटिव को फेवर करना चाह रहा हो, तो ये गलत चीज है ना। Amount paid before normal credit period, वो ये चेक करूंगा। सिलेक्शन ऑफ परचेज, उस परचेज के सारे कॉरेस्पॉन्डेंस दूंगा कि परचेज रिक्विजिशन था, रिकंसिलेशन था नहीं था, वो सब चीजें। परचेज ऑफिसर से मैं बता पूछूंगा कि ऐसे कौन कौन से केसेस जहाँ पे विदाउट परचेज ऑर्डर ऑफर हो गया। फिर मैं जो फाइनल समरी होगी वो क्लाइंट के साथ डिस्कस कर लूंगा। डन। ओके, दो क्वेश्चन हो रहे हैं, फटाफट कर लेते हैं इसको भी। तुम प्लांट एंड मशीनरी की चेकिंग कैसे करोगे? कुल मिला के प्लांट एंड मशीनरी की तुम प्रोग्राम बना रहे हो तो कैसे प्लांट एंड मशीनरी की चेकिंग करोगे? मैं प्लांट एंड मशीनरी की चेकिंग कैसे करूंगा? मैं एज एन ऑडिटर मैं ट्रिक बताता हूँ। ट्रिक दो ट्रिक है, एक तो internal control related, internal control related मैं रजिस्टर देखूंगा, प्लांट एंड मशीनरी का एक रजिस्टर मेंटेन होगा कि इतनी इतनी प्लांट एंड मशीनरी, उसका रजिस्टर में लिखा होगा सारे प्लांट एंड मशीनरी का नाम। तो मैं प्लांट एंड मशीनरी का रजिस्टर देखूंगा, उस रजिस्टर के हिसाब से फिजिकल वेरिफिकेशन करूंगा। उस जो रजिस्टर है, रजिस्टर में लिखी हुई है पांच फिक्स असेट है, तो मैं पांचों का फिक्स फिजिकल वेरिफिकेशन भी करूंगा कि पांचों असेट वहाँ पे है तो सही ना। पता चला उन असेट का, पता चला वहाँ पे कि उन असेट को तो वहाँ पे है ही नहीं, उनका मूवमेंट कर दिया, उनका मूवमेंट कर दिया, मतलब असेट को नई असेट या तो परचेज कर लिया, उन असेट को आपने सेल कर दिया। जितनी भी असेट रजिस्टर के अंदर लिखी हुई थी, पांच असेट लिखी हुई थी रजिस्टर के अंदर, तो पांचों के पांचों असेट है या नहीं है मुझे फिजिकल वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, वरना हो सकता है असेट का मूवमेंट कर दिया हो कि रजिस्टर में तो पांच लिखी है पर उनमें से दो को मैंने सेल कर दिया, दो मैंने और नहीं परचेज कर ली, तो ये मैं चीजें चेक करूंगा।
रजिस्टर में, रजिस्टर के हिसाब से फिजिकल वेरिफिकेशन करूंगा कि असली में कोई उनका मूवमेंट तो नहीं कराना, सेल परचेज डिस्पोजल। तो मैं सेप, अब, अब मैं समझा रहा हूँ, ये तो ट्रिक थी। अब सेपरेट रजिस्टर बनाना पड़ेगा आपको हायर्ड असेट का, लीज असेट का और ज्वाइंटली ओन्ड असेट का। जितनी भी हायर्ड असेट है, लीज्ड असेट है और ज्वाइंटली ओन्ड असेट है, असेट है मतलब आउट असेट है, लीज्ड असेट है, हायर्ड असेट है, उनका सेपरेट सेपरेट रजिस्टर बनाओ, सबका सेपरेट रजिस्टर बनाओ डिटेल का, ठीक है। सारी मूवमेंट एक्यूरेटली रजिस्टर तो है ना, रिकंसिलेशन करो, जो जो अपने रजिस्टर में बना लिखा है ना उसका रिकंसिलेशन करो फिजिकल वेरिफिकेशन से। वही चीज़ है जो मैंने आपको बता रहा हूँ आपको। जो भी आपने असेट को सेल करा है या फिर परचेज करा है या फिर एडिशन डिस्पोजल जो जो करा है, सेल परचेज वगैरह, ये सब ऑथोराइज थे, ये सब ऑथोराइज थे, ये चीज़ हो गई आपकी, ठीक है। अब आप और बाकी इंटरनल कंट्रोल के अलावा क्या क्या चीज़ें चेक करोगे, ये चीज़ चेक करोगे। अब ये चीज़ें के लिए भी एक नॉर्मल कहानी है, नॉर्मल सोचना, कार्टून्स होता है ना, कार्टून मूवी चलती है, कार्टून मूवी बचपन में चले जाओ, कार्टून नेटवर्क चल रहा है, बॉब द बिल्डर देखा किसने, Bob the builder, Bob the builder में मशीन्स चलती थी, मशीन्स बोलती थी, उस बॉब द बिल्डर करके दिखाएंगे वो वाला होता था, उसकी मशीन्स चलती थी, बोलती थी, उसके टूल्स आपस में हिलते थे, मशीनें इधर उधर घूमती थी, तुमको पता हो तो बॉब द बिल्डर वाला। तो उसके अंदर होता है, अब तुम समझो, तुम ऑडिटर थे, तुम वहां पे जाके तुमने गए फिजिकल वेरिफिकेशन करने, तुम जब फिजिकल वेरिफिकेशन करने गए असेट का, तुम जब फिजिकल वेरिफिकेशन गए करने असेट का, तो तुमने देखा ये असेट्स तो मूव कर रही है, ये असेट्स तो मूव कर रही है, आपस में चल रही है। इमेजिन करना, तुम जब फिजिकल वेरिफिकेशन करने गए असेट्स का, तो तुमने देखा यार ये असेट्स तो मूव करनी है और इन असेट्स पे तो कोई कोड भी नहीं लगा हुआ, मुझे पता कैसे पड़ेगा, चार तरह की एक सेम मशीन है, इन असेट पे तो कोई कोड भी नहीं लगा हुआ, आइडेंटिफिकेशन कोड कि ये वाली ये वाली मशीन का ये कोड, ये वाली मशीन का ये कोड है। तो मैं तो कंफ्यूज हो गया, मेरा दिमाग खराब हो गया, सारी असेट मिक्स हो गई आपस के अंदर, सब दिमाग खराब हो गया। तो मैंने सारी असेट उठा के स्क्रैप कर दी, डिस्पोजल में डाल दिया। पर बाद में मैं पछताया क्योंकि भाई वो तो बहुत हाई कॉस्ट वाली असेट थी, अभी रिसेंटली उनका रिपेयर मेंटेनेंस भी कराया था, मतलब बहुत सही चल रही थी अभी वो असेट। तो क्या हुआ, मैं जब फिजिकल वेरिफिकेशन करने गया तो सारी एसेट इधर उधर चल रही थी, किसी के ऊपर भी कोड नहीं था, तो मेरे को गुस्सा आ गया, मैंने सबको डिस्पोज कर दिया। बाद में मैं पछताया कि वो बहुत हाई कॉस्ट वाली एसेट थी, उनको मैंने रिसेंटली रिपेयर मेंटेनेंस भी कराया था। फिजिकल वेरिफिकेशन करना पड़ेगा अपन को फ्रीक्वेंट इंटरवल पे, असेट का रजिस्टर मेंटेन करना पड़ेगा, उस रजिस्टर के अंदर अपन को डिटेल देनी पड़ेगी सारी, परचेस कब करी थी, क्या कॉस्ट है, क्या लोकेशन है उस असेट की, किधर रख रखा है, कितना डेप्रिसिएशन चार्ज करा। मूवमेंट रजिस्टर बताना पड़ेगा मुझे कि इस असेट के ऊपर कितना मूवमेंट हुआ, इतनी नई खरीदी, इतनी बेची। हर एक असेट को आपको एक नया कोड देना पड़ेगा, उस कोड का एक रजिस्टर बनाना पड़ेगा। असेट डिस्पोजल का रजिस्टर बनाना पड़ेगा, अगर आप कोई भी डिस्पोज कर रहे हो असेट तो सारी चीजें आप लिखनी पड़ेगी, किस बंदे ने आपको ऑथोराइज करा डिस्पोज करने के लिए, कब डिस्पोज हुआ, क्या हुआ, कितने रुपए के अंदर हुआ। कॉस्ट रिपोर्ट का एक अलग बनाना पड़ेगा कि हाई कॉस्ट, मैंने बोला कि वो डिस्पोज करा तो वो बहुत हाई कॉस्ट की असेट थी यार, और उसका जन अभी रिसेंटली मेंटेनेंस कराया था, तो कॉस्ट का और एक जर्नल रजिस्टर आपको अलग से बनाना पड़ेगा। और मेंटेनेंस का आपको बनाना पड़ेगा कि टाइमली मेंटेनेंस मैं करूँ इस असेट्स की, ऐसा नहीं कि पाँच साल में एक बार कर रहा हूँ, पता लगा फिर, फिर तो फिक्सेड पूरी खराब हो जाएगी। ये हो गई आपकी ट्रिक।
इसके अंदर है कि वेस्टेज हो रहा है रॉ मटेरियल का ज़्यादा, फटाफट कर रहा हूँ, मेरे को कम इंपॉर्टेंट लगता है टॉपिक, और तुम पढ़ लेना इस वाले क्वेश्चन को। तो इसके अंदर क्या है, क्या सेट रॉ मटेरियल का ज़्यादा वेस्टेज हो रहा है। पहले जुलाई के अंदर केवल 2.5% होता था, अगस्त के अंदर 2.7 हो गया, सितंबर के अंदर 2.4 हुआ, मतलब ऑन एन एवरेज अभी 2% के लगभग चल रहा है। अक्टूबर के अंदर डायरेक्ट 8% का वेस्टेज हो गया। तो भैया अब नॉर्मल वेस्टेज क्यों हुआ रॉ मटेरियल का, तो ये चीज़ चेक करनी है। तो नॉर्मल अगर तुमको बेसिक बताऊँ ना, अगर ये चीज़ चेक करनी है तो सबसे पहले सारी लिस्ट निकाल लो रॉ मटेरियल की। लिस्ट निकाली तुमने सारी की पाँच छह तरह की रॉ मटेरियल है, पाँच तरह के रॉ मटेरियल मैं यूज़ करता हूँ। अब मुझे देखना है कि इनके अंदर नॉर्मल वेस्टेज क्या होती है। नॉर्मल वेस्टेज इंडस्ट्री नॉर्म्स होते हैं ना, कि इतना वेस्टेज होगा कि मेरे को कुछ भी धागे से कपड़ा बनाना है तो इतना वेस्टेज तो नॉर्मल होगा 2% का। तो मैं देखूंगा कि नॉर्मल वेस्टेज इतना है, एक्चुअल में इतना हुआ तो उनको कंपेयर कर लूंगा। मैं देखूंगा कि बंदे इफिशिएंट तो है ना, जो मेरे को चेक करना है कि बंदे इफिशिएंट तो है ना, पता लगा या तो मशीन खराब हो या बंदे खराब हो, कि मशीन ही आउटपुट सही नहीं दे रही है, मशीन को रिप्लेस कराना पड़ेगा, मशीन का आप टाइमली मेंटेनेंस नहीं करते होंगे, या फिर आपके बंदे खराब होंगे कि आपके बंदों को तो आता ही नहीं है, वो स्किल लेबर नहीं है, वो जानबूझ के कपड़ा गलत गलत काटते तो आपका वेस्टेज ज़्यादा हो जाता है। या हो सकता है कि आपने जब यहाँ पे वेस्टेज की कैलकुलेशन करी होगी वो अलग मेथड से करी होगी तब 2% निकल रहा होगा, इस महीने में आके आपने कोई अपनी वेस्टेज की कैलकुलेशन का मेथड बदल दिया इसलिए 8% आ गया, बाकी होनी तो अगर सेम मेथड से करते तो 2% ही निकलती, तो आपका मेथड तो सेम है ना आपका। ऐसी चीज़ें मैं कुल मिला के चेक करूंगा। तो मैं क्या करूंगा, रॉ मटेरियल की लिस्ट ले लूंगा कि स्टैंडर्ड कंजम्पशन फिगर क्या है, स्टैंडर्ड रेशियो क्या है, स्टैंडर्ड कितना लॉस नॉर्मल वेस्टेज होना चाहिए, आ, किस किस लॉट्स के अंदर कितना वेस्टेज हो रहा है, एक्चुअल के अंदर कितना मटेरियल होगा, जो मशीन है मशीन का मेंटेनेंस आप प्रॉपर करते हो ना, जो एम्प्लॉय है एम्प्लॉय को प्रॉपरली ट्रेन करते हो ना, जो भी आपका वेस्टेज हुआ उसको अलग अलग कि ट्रांसपोर्टेशन में कितना वेस्टेज हुआ है, स्टोरेज में कितना वेस्टेज हुआ है, वो सबको अलग अलग मैं चेक करूँगा। जो कैलकुलेशन मेथड था आपका, basis for calculation of method, वो सब सेम है आपका, वो सब चीज़ें, मशीनरी का ज़्यादा ब्रेकडाउन तो नहीं होता, पावर फेलियर तो नहीं होता, वो सारी चीज़ें। चलो ठीक है, बाबा bye bye, tata, see you. ये नोट्स कोशिश करूंगा मैं Telegram Channel में शेयर कर दूं, करूँ नहीं करूँ यार ये सोचना पड़ेगा, बिकॉज ऑलरेडी जो बुक्स है वो जो मैं बुक है ऑलरेडी दो सौ रुपये की आप परचेस कर सकते हो, फुल बुक मिलेगी इंक्लूडिंग क्वेश्चन, फुल बुक होगी इंक्लूडिंग क्वेश्चन केवल 500 पेजेस के अंदर, क्वेश्चन भी इंक्लूड है, सब कुछ इंक्लूड है, fully tabular and chart format के अंदर बुक है, सब कुछ हाईलाइटेड है, बेस्ट बुक है। उसके अलावा आपको कुछ भी रेफर करने की जरूरत नहीं, आईसीएआई मॉडल को हाथ भी नहीं लगाना उसके बाद आपको, ठीक है। तो वैसे तो मैंने बहुत से नोट्स ऑलरेडी फ्री में शेयर कर रखे हैं Telegram Channel पर, कोशिश करूंगा ये भी शेयर करूँ, करूँ नहीं करूँ वो डिपेंड करेगा, अदरवाइज आप Book Purchase कर सकते हो Telegram Channel पर मेरे, देख लेना, फ्री में नोट्स बहुत सारे मिल जाएंगे। ओके चलो बाय बाय, टाटा, सी यू.